हलो एव्रिवान आई आम शेरन आई वेल्कम यू आल ओन दा ओफीशिल चानल ओफ एर्यूदिशन स्टड़ेज आज दा जो ए पर्टिकुलर सेशन है इस दे विच असी जैन्वरी 2021 तो लेके आंड सेप्टेमबर 2021 दे सारे ही जो एकॉनोमी दे विच्छ करेंट अफियर्स हो है ठीक है और एदे विच्छ दो चीजां जो मैं बिल्कुल स्टार्टिंग दे विच्छ एक्स्प्लेइन करन दे लई इंक्लिवड कीती आया इक है एकॉनोमिक सववे और दूसरा है यूनियन बजेट ओके और कोई वी एकॉनोमिक कारेंट अफियर्स होंदे ने वो एनना दोना चीजां तो बिना पूरे ही नहीं हो सकते राइट इसलिए सब तो पहला असी एकॉनोमिक सववे आप्टर दाट यूनियन बजट नू डिसकस करांगे उस दे विच्छ की कुछ इंपॉर्टेंट होया है केणिया केणिया थामतों सनू एक्जाम दे विच्छ क्वेश सेशन अच्छा लगने है मैं हारी क्वेशन देना रिलेटेड जिनने भी एक्स्टाव फैक्ट्स होनगे उनना भी पूरी तरह डिसकस करूंगी और राइट एक्स्टाव फैक्ट्स रहेंगे प्लीज तुसी अपने रेजिस्टर दे विच जरूर लिख लाने है ठीक है ति सेशन देखो अगर तुसी बैंक दी तयारी कर रहे हो ता एवला सेशन तव अडेली मोस्ट इंपोर्टेंट सेशन थिक है या फिर अगर तुसी किसे वी एख Diesel एकारी कर रहे हो जिसनदा पार्ट है इक्ट्नामिक्स या फिर जिसदा पार्ट है current affair ता उसदे वीच एकनोमिक्स नू अजकल current affair दे नाल रिलेट करके ही questions पुछे जान दे है ठीक है ता इसलिए ए सेशन तो अडेली बहुत ही जादा important session होन वाला है फिर आपा start करांगे आजदे session नू ठीक है एते तो अनू दिख रहा होएगा सड़ा जो इस वार economic survey होया 2021 दा उसदा front page ठीक है और इस दे उपर लिख्या होया है volume 1 पहला आप एथी गल कर लेने हैं कि जो एंदे विच्च खास खास चीजां की दित्या होई है ता देखो एते तो अनू दिख रहा होना या COVID-19 दा साइल है ना तो अनू पता ही है कि इस वारी COVID-19 दे विच्च अपना पूरा साल निकल गया 2020 ता खास करके पूरा किस दे विच निकल आया COVID विच्च है ना ता इसले फिर इस वारी जो budget है या फिर economic survey है इस दे विच्चना COVID नो खास करके 93 रखके schemes नो लेंदा गया या फिर analyze किता गया ठीक है इस तो बाद आते तुसी देख रहे हो साड़े frontline workers जिस तरह की doctors है या फिर police करमचारिया नर्सीज है एना ने बहुत अग्गे आके COVID दे दोरान साड़े लें help किती सी है ना इसले एना नो भी इस volume 1 दे front page दे उपर दिखाया होया ठीक है इस तो बाद तुसी देख रहे हो एते तो अनुएक shape दिखरी होएगी V shape है ना ता इस तो पता चाल रहे है कि जो साड़े economy है इस देविच पहला downfall आया है और फिर एकदाम recovery आया है अपा इस ते बारे देविच गल करांगे इस sign दा मतलब है कि साड़े जो economy है ए वी shape recovery देवालनू वद रहे है ठीक है इस ते बारे गल बात करनी है और राइट ता एदा पहले ही page दे उपर सानू जादा तर चीज़ां जो है पता चल जान दी है कि economic survey देविच अग्गे सानू की दस्या जाना है ठीक है पहला गल कर दिया economic survey हुंदा की है ता देखों जेड़ा economy survey हुंदा है एक तरह दाना तु Ministry of Finance हुंदी है उसते एडवाइजर्स दी एक मीटिंग हुंदी है उसते विच ऐस economic survey नू प्रेजेंट किता जान दै ठीक है ते जेड़ी एडवाइजर्स दा एक पैनल हुंदा है ए जिन्नी वी पिछले बारा महिन्या दे अंदर अंदर साढ़े देश देविच economic progress होई हु एडवाइजर्स दे ग्रुप वलों त्यार किता जान दै ठीक है ता economic survey एडवाइजर्स दे पहला document हुंदा है जो की budget session दे स्टार्ट हुन तो बाद पार्लेमेंट दे विच ना पेश किता जान दै राइट ते इस तो बाद ही फिर union budget आन दै ता इसना मतलब union budget तो भी पहला जेड़ा document पेश होएगा ओके डरेगा that is economic survey और राइट इस सर्वे सानु दस्दा किया है तानु पता ही है कि government of India time to time अपने देश दी तरक्की दिलेही या फिर पिछड़ी लोगां दिलेही या फिर किसाना दिलेही औरतां दिलेही अलग अलग government schemes लेकी ओंदिया है ठीक है जिन्यावी scheme government of India वलो launch किती है जान दिया फिर एंदिया जिन्यावी policies ओंदिया है ठीक है ओना दा सड़े Indian economy दियो पर की impact प्याव इसते बारे देविच गलबात किती जान दिया economic survey दे दो रान एड एवी देख्या जान दा है कि जो अलग-अलग schemes है गिया है एक किस तरह दी performance कर पाईया ठीक है पूरे साल देविच schemes दा एंड policies दा लेखा जोखा भी सानू economic survey देविच मिल दा है और राइट इसते नाल नाल ए महंगाई दी दर दे बारे देविच fiscal developments दे बारे देविच या फिर बाकी जिन्नेवी economic factors हुंदे ने जेडे सडे देश दी अर्थ विवस change, employment, agriculture, एंडाल देवी जिन्नेवी sector है गया एंडा एकॉनमी देविच अगर असर हो रहे है ता एंडा दे बारे देविच वी गलबात किती जान दी है ठीक है तुसी लास्ट चार पंच साल तो notice किता हुन है कि जेडा economic survey है ना दो वोल्यूम देविचाना स्टार्ट हो गया ठीक है पहली वोल्यूम और दूसरी वोल्यूम ठीक है जेडी अंडी पहली वोल्यूम हुन दी है जादा important वोल्यूम रहन दी है और यह जिन्ने भी एड प्रेजन अपने देश देविच या वर्ल देविच एकॉनमिक ट्रेंड चार रहे हुन देने ठीक है उनना सारे इस देविच सारा स्टेस्टिक डेटा जो है दित्ता जांदा है ठीक है वैसे ता दोनों ही जो डॉक्यूमेंट ने important हुन देया है इस वाइकॉनमिक सर्वे देविचे include किते जांदे है बट अगर तुसे अपने पेपर पॉइंट व्यू देना देखोगे ता इस देविच जो फॉस्ट वॉल्यूम हुन दे है ओ जाधा importance रख दा है अगर अपा गल करिए सड़े देश दा पहला economic survey इन 1950 और 51 दे विचना present किता गया सी ठीक है बट 1964 तो अगर अपा देख दिया तैस नू सड़े union budget देनाल ही पेश किता जांदा है ठीक है यानि कि union budget तो जस्ट एक द सब्सक्राइब कर देयां 23 किन्ना ने प्रेजेंट किता economic survey निर्मला सीथा रमन जी ने 29 जैन्वरी 2021 इसनों प्रेजेंट किता सी ठीक है पार्लेमेंट देविच्च और थीम बहुत ही जाधा important हुन दा है हर साल economic survey या फिर बजट दे विच्चों अगर कोई question बन दा है ता ज सब्सक्राइब कोविड 19 दे याद जरूर दिलाएगा इस दा थीम सीगा saving lives and livelihoods देखो इस थीम दा मतलब की है देखो इस वारी तो नू पता है जो दो कोविड आया ते अपने पूरे इंडिया दे विच्च पूरी तरह lockdown लगाया गया सी है ना और अलग-लग international organizations ने भी बोल death rate नहीं दे पाई जिनना की पूरे वोल्ड दियां बाकी country दे विच आया राइट जिस तरह आपा इटली और यूएस से दा हाल देख्या सी है ना पर इंडिया दे विची नहीं होया क्योंकि इंडिया दी government ने बोला सिगा कि यसी ना पहला आप दिया lives नू सेव करना है और साड़िया जिन्दगिया नू सेव करना है ठीक है किसली उनना ने बोल लिया कि जेड़ी साड़ी economy है अगर ए नीचे आगी तामी असी दुबारा तो एननू अपनिया schemes and policies दिनाल implement करके उपर नू लेके जा सक्दिया है ना पर अगर असी अपनिया जिन्दगिया गवा दित या कि इस तवारी दा जो economic survey दा main impact रिया या ओ किसी गा इस दे विच focus किता गया कि COVID-19 दा साड़ी Indian economy दे उपर किस तरह दा असर होया ठीक है और ए जो economic survey दा document हुन दा है कौन एननू prepare कर दा है economic division of the department of economic affairs इस दे वलो इसनू prepare किता जान दा है और अगर आसी देखिये कि किनना दी सर परस्ती दे विच इसनू present किता जान दा है ता जेड़े chief economic advisor हुन दिया ना उनना दे अंडर ही ए वाली organization कम कर दिया है तो इस वारी chief economic advisor दा नाम किया है कृष्ण मूर्थी सुब्रमन्या ठीक है जी एनना नहीं इस economic survey दे document नू त्यार किता सी ओके इस तो बाद जो economic survey हुन दा है इस तो बाद फिर पेश किता जान दा है या union budget 2021 और एननू 1st of February नू इस स्वारी दित्ता ग्या सी ठीक है और अगर वीच non working days ओन दे है ता उनना नू छोड़के फिर next working day दे वीच इ इता जान दा है और राइट येस हुने ते आपा देखन लगे आ कि अपने पेपर दे point of view देनाल economic survey दे highlights केड़े केड़े हो सकते है ठीक है 23 दे विचना कुछ इक स्टाटिक है जो कि तो नू बहुत अच्छी तना याद रहना चाहिए एक तैन्ना ने बोलया कि जड़ी इं 10.7% ठीक है देखो ए वीडियो वैसे तो अनू अक्टूबर दे विच मिल रही है राइट पर जदो तुसी एकॉनोमिक सर्वे या फिर बजट पड़ोगे ता याद रखना है तुसी अनू उस टाइम दे यानि जैन्वरी और फैबरी दे point of view देनाल ही देखना है राइट या फिर स्कीम्स होन गया जो की और रेड़ी इंप्लिमेंट हो ना गया हूं ठीक है तैसलिए तुसी ओनना नू इकॉनोमिक सर्वे दे हाइलाइट से अकॉर्डिंग नहीं देखोगे ओके येस तैन्ना ने बोल्या कि एकॉनोमिक सर्वे दे विच जो GDP है सड़ी 7.7% तक इस फाइनाइशेल लिर दे विच कॉन्ट्राक्ट हो सक दिया ठीक है किसली बिकल्स पूरे कंट्री दे विच लग्या सिगा लॉगडाउन है ना और इस ते करके जो सड़ी एकॉनोमिक एक्टिविटीज है गया है आल्मोस्ट बिल्कुल रुक गया सी है ना ना कोई एक्स प्रीज कार खाने शॉप से सब कुछ बंद प्यासी एक तरह पूरी दे पूरी एकॉनिमी जो है बिल्कुल स्टैंड स्टिल दे मोर्दय उपर आगे सी राइट इस करके तुसी याद रखना है कि इस करके ही बोला जा रहे है कि इस वारी दी जो एकॉनिमी है एक कॉन्ट्र इस फैनाशल एर दे बीच इस फैनाशल एर दी गल नहीं हो रही एक थे दस्या गया है एस्टिमेशन फोर नेक्स फैनाशल लियर ठीक है ए रियल जीडीपी दा एंड जो नॉमिनल जीडीपी है ए बोला गया है 15.4 परसेंट तक जा सक दिया है और यह दोनों ही जो फैक्ट है फिगर है तो अडेली इंपॉर्टेंट ट्रेंड याद रखोगे ओके और एनना ने बोलना है कि अगर यह 15.4 तार्गेट अचीव कर लन दी है ताएं इंडिपेंडेंडेंस तो बाद हुन तक दे लेई सब्तों वड़ा जंप होएगा जीडीपी देविच ठीक है इस त एक recovery हुन्दी है यह हुन्दी की है देखो इसंदा मतलम हुन्दा मान लोकोई economy है जिस देविच की decline आ गया किसे वी reason करके जिस तरह इस बाद ही decline आया है पूरे world economy देविच कोविड करकी राइट decline आ गया और एक दम बड़े ही sharp और बड़े ही quick तरिके दिनाए economy एक दम down ज पाया और तेजी अगर अपने एकॉनमी उपर नू चली गई है रिकवर कर गी है ता इस ता मतलम हुंदा है कि सड़ी रिकवरी वी शेप रिकवरी होएगी ठीक है ते सड़ी इंडिया दे विच भी की होया है बड़े छोटे पीरियड दे विची बहुत जल्दी जल्दी रिकवरी ता इक्वेशन आ सकते है कि कोविड तो बाद सड़ी जो इंडियन एकॉनमी है एनने केड़ी वाली रिकवरी लही है ता उत्ते तो अड़ा आंसर वी शेप रिकवरी होना चाहिए ओल राइट हां जी हुन इस तो बाद जो ग्लोबल एकॉनमिक आउटपुट है अगर अपप पूरे वॉल दी गल कर रहे हैं तो कोविड नाइंटीन दे दोरान बोलया जा रहे है कि दो हजार वी दे विचना सारे यां दी जो इकॉनमी है ए 3.5 परसेंट एस्टिमेट फॉल होई सी ठीक है और एस्टिमेशन किसने दितना है ता जैनवरी 2021 दे विच आई 2021 दे विच जो इंडिया दी गीडिपि ए इस दनी जो करंण अकाउंट है ये सर्पलेस किना या या तू परसेंट तक जाएगा ठीक है और अगर असी गल कर देयां 17 मay दे विच पहली वरी हुख ऑड़ी आए कि 2% तक सड़े करंट अकाउंज दे विच सर्पलेस आया था अगर 17 साल दे बाद साड़ी एकॉनमी दे विच कोई चीज हो रही है तब पेपर दे विच ओन दे उन्दे बहुं जादा चैंसिज ने ठीक है ता याद रखोगे कि 2021 दी जो GDP है इस दे विच करेंट अकाउंड असर प्लस 2% तक आया है जो की 17 साल दी एक गैप तो बाद इस दो बाद उनसी गल कर रहे हैं साड़े एगरी कल्चर दे ग्रोथ दी ताम फैनाशेल लिए 2021 दे विच्छ 3.4% ठीक है उन्हें साड़े ली ना सिल्वर लाइनिंग दा कम करके गया है मतलब देखो तो अनू पते है कि कोविट दे विच की होया साड़ा जो सर्विस सेक् सेक्टर है साड़े जो मैनुफेक्ट्रिंग सेक्टर है एनना दे विच बहुत जादा डिकलाइन देखा नू मिल्या सी राइट लॉक्डाउन करके पर एकको साड़ा एगरी कल्चर सेक्टर ही एगरी कल्चर सेक्टर सिगा जिसने साड़ी जी डीपी नू बचा के रख्या जिस दे विच डिकलाइन ता आया पर एदे विच फिर भी पॉजिटिव ग्रोथ मिली है यानि कि नेगटिव दे विच एगरी कल्चर ग्रोथ नहीं आई ठीक है ताई किन्नी ग्रोथ रही है 3.4% इसनों पूरी अच्छी तरह याद रखोगी ठीक है और अगर अपा गल कर कि जड़ी इंडस्ट्री एंड सर्विस ए सड्डियां कॉंट्राक्ट होई है यानि कि नीचे वालनों आई है इंडस्ट्री 9.6% एंड सर्विसी 8.8% कॉंट्राक्ट होई ठीक है और अगर अपा गल कर देयां कि जो इंडिया है एनने 6 दिन दे अंदर अंदर ना 10 लग तो जादा लोगानों वैक्सिन दे दीती सीगी और एद्दा करन वाला दुनिया दा सब्तो तेज देश बन्या सीए ठीक है और इस दिन आल नाल सड़ी जो वैक्सिन है इसनों असनी अपने नेबरिंग कंट्रीज दे विच ना स्प्लाय भी किता है तो अनों पता ही है कि सड़ इन्डिया ने की किता सिगा इंडिया ने सड़े जड़ी नेबर कंट्रीज एना येवागर किती ओर क्वे उन्यान ने नेपाल माल्दिव देन भुटान कोवड जो भाक्सिन है एननों काफी जादा स्प्लाइ किता सी ठीक है ता याद रखना है कि 10 लख दी वैक्सिन 6 दिना दे विच देन वाला सब तो तेज देश भी इंडिया बने है और अपां लीडिंग स्प्लाइर्ज दे विच्छों में एक सीगे पूरे वर्ल्ड वाइड ठीक है कि जो इस वारी था थीम केड़ा सीगा सेविंग लाइब्स एंड लाइवली हुड्स राइट क्योंकि मेन फॉक्स इंडिया दे ही रहा सीगा कोविड दे दुरान और एदे विचना तुसी ए वाले टर्म याद रखना केड़ी शोर्ट टर्म पेन फोर लॉंग टर्म गेड ए इंडिया दा इस वारी मोटो रहा क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट ने बोलया कि सानु पता है कि जदो कोविड चाड़ रहे है ते सानु लोगडाउन करना पह रहे है साड़ी एकॉनमी निच्चे आ रही है ठीक है और इंफलेशन यानि कि महंगाई वी वद्दी जा रही ह पर असी छोटे टाइम दा पेन लेलांगी ठीक है पर सानु पता है कि अगर असी एवला पेन लेलेया और असी अपनिया लाइवज नो बचा लेया सड़ी देश दिया जिंदगिया नो बचा लेया तब फिर सानु लंबा टाइम इस दा जो पुगतान है किता जाएगा सानु लंबा टाइम इस दा बाद दे विच फाइदा भी होना है ठीक है इसलिए अनने किता फिर लोंग टाइम दे लई गेन करन दे लई थोड़े टाइम दे लिए एकॉनमी नो निचे जान दिता बट बहुत स्टिक्ट मैजर्स अपनाए और लोगडाउन लगाया इंडि और इंडिया देवल नो एनना ने बोलया कि एनना स्टक्चर्ड रिफोर्म तो बाद ही जो जीडिपी है बहुत जादा बैड कंडिशन दे विच नहीं गई और धीरे-धीरे करके असी रिकवरी करने शुरू कर दिती ते वी शेप एकॉनमीक रिकवरी साड़ी जो देशनी एकॉनमी है उसने किती है ठीक है और इंडिया देविच बहुत बड़े और लार्ज स्केल देओ पर वैक्सिनेशन ड्राइवज वी चलाईयां गया एवी साड़ा इस वारी दा मेन फोकस सीगा ठीक है बिकाज असी चांदे सीगे कि वैक्सिनेशन जादा तो जादा पॉप लेशन नूँ ठीक है पहला पिंड केड़ा बनेया सी ए है वियान ठीक है और इस दी लोकेशन तानू जे एंड केदे विच मिलेगी अगर अपा हंडर्ड पेट्सेंट वैक्सिनेशन नो अचीव करन वाली पहली यूटी दी गल कर देया ता एकेडिया जी लदाक ठीक है औ और पहली सिटी दी गल करिये ता ओडिशा दी कैपिटल भुवनेश्वर ए पहली सिटी रही है और राइट इस तो बाद जो पहली स्टेट है ए है हमाचल प्रदेश ता इस चारोई चीज़ां तुसी अच्छी तरह याद रखनी आया ठीक है क्योंकि ये करंट दे विच को पर साथ देखो इस दे विच की बोला गया है एंदे विच कहरेने की की एदा हो सकता है कि यसे किसे को लोग करजा लेए ठीक है तो करजा लेंग देनाल साड़ी जो एकॉनमी आ उपर वाल नुझ जाए साड़ी जो सस्टेनिबल डेवलपमेंट है ओ हो सके की करजा ग्रोथ वाल लेके जा सकथे सैनिंह ने बोलेओ इस सपोज देखो एझने वीच न आ है आपगा करें इंडियंक घ्र लाए ठीक है तरजो सड़ा डेट है न है एस लोग्रोथ वाल लेकी गया ईवन फास्टर ग्रोथ वाल लेकी गिया ठीक है क्यों यसे और यह बोलेए जो कर्जे असी अपनी इंडिया दी ग्रोथ रेट कर लिया है मैं ता नो एक एक्जाम्पल ना समझानी है सपोज कि इंडिया दी गवन्मेंट नी किसे वी इंटरनेशनल और्गिनाइजेशन तो ना 100 रुपीज जो है एन नो उदार ले लिया ठीक है और इस तो बाद अपनी एकॉनमी दे वीच इसनों खर्च किता और एननों फिर 115 रुपय दे वीच गनवर्ट कर दिता ठीक है ते अगर मालनो एनना नो इंटरस्ट जो देना प्या 100 रुपय दे उपर एनननों देना प्या जी 12% ृताम ही तुसी देखो 12% इंटरस्ट दिता यानी 100 बदले असी 112 रुपय दे यहां राइट एज ना मतलब एथे उदार लेना गलत नहीं होएगा बस डेट ओनना ही लेना चाहिदा है जित्ते तक साड़ा फाइदा होवे काटा ना होए ठीक है अगर असी लोस्ते विच जानने आ तां तुसी कह सकते हो कि जो डेट है गया ना एसाड़ी एकॉनमी करनी है जो कि तोड़े पेपर पॉइंट ओफ यू दिनाल बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है यह वाले टर्म याद रखनी है काउंटर साइकेलिकल फिसकल पॉलिसी ठीक है एंदे विच की है गया एसाड़े जो इस वार एकॉनमिक सर्वे आया इस ते विच बोल लिया है कि काउंटर साइकेलिकल फिसकल पॉलिसी नू अपनाना चाहिए इंडिया नू एनू सिंपल टंट समझो एस ची की हुंडाया कि जिन्नी साड़ी एकॉनमी अच्छा परफॉर्म कर दिया ठीक है तुसी भी देख्या होना है कि प्राइवेट सेक्टर ओना ही जादा इंव ता कि हुंडा है प्राइवेट सेक्टर ना अपने पैर पिछे खेच लन्दा है है। ए भी फिर कट्र परफॉर्म कर दे हैं जादा तर इन्वेस्ट नहीं कर दा ठीक है इसकर के फिर कट्रफॉर्म करना स्टार्ट कर दिंदा थे फिर उस टाइम दे से अपनी जो एकॉनमी यह बिल्कुल एदा हो जान दिया है जिद्धा के अंदे जो कोई ग्रोथ नहीं हो रही इस करके इस टाइम ते फिर गवन्मेंट नू की करना चाहिदा है इस दिर विच बोले गया है कि एही यह टाइम होंदा है जो गवन्मेंट नू काउंटर सैकेलिकल फिसकल पॉलिसी जो करेगी ताकि जो साड़ी एकॉनमी है इस स्ट्रेंध हो सके ठीक है और एन्विक स्ट्रेंथ मिलेगी तब फिर जदो एकॉनमी हलका हलका उपर जाना स्टार्ट करेगी तब फिर प्राइवेट सेक्टर जो है गिने और एकॉनमी नो अच्छा परफॉर्म होंदा देखके ए एंदे दे विच फिर दुबारा तो इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर देंगी राइट अगर मालों साड़ी एकॉनमी बहुत अच्छी चल दी पही है अच्छा पला प्राइवेट सेक्टर जो है अराम दी नाल एंदे विच खर्चा करी जा रहे है ठीक है और साड़ी जो एकॉ पालिसी दे विच लोग पलाई दे कम्मा दे विच एवला पैसा फिर इन्वेस्ट करें ठीक है ना की इंफ्रस्ट्रक्चर या फिर एकॉनमी दे उपर राइट और अगर अपा गल कर देयां दुनिया दे डेवलप्ट कांट्रीज दी ता जिसता की यूएसे है या यूके ह अपना दे विच एही वाली पॉलेसी अपनाई जन्दी है ठीक है ऐसे करके एकॉनमी बहुत जादा उपर नूँ जन्दी है ठीक है और अगर मालो एकॉनमी निचे आ रही है ते मालो सड़ी गवर्नमेंट भी पिछे हात खिच ले ते पैसा ही इन्वेस्ट ना करे ता फिर दुनिया ते खतम ही हो जाएगी हाना सड़ी एकॉनमी खतम हो जाएगी तिस सड़ी जड़ी पब्लिक है ऑटोमेटिकली खतम हो जाएगी तिसे करके फिर बोल्या गया है कि जिसतना यूके यूसे वर्गिया डैवलप्ड कंट्रीज एस पॉलिसी नो अपना दिया है ऐसे सड़ी पॉलिसी अपनाने चाही दिया है इसी सजेशन दिती गई है सड़ी एकॉनमिक सर्वे दे विच ठीक है हूँ नत्यप गल कर रहे हैं जो सड़ी इस वारी दे हेल्थ केर एक्सपैंडिचर है गेने ठीक है एंदे विच बोल्या गया है कि ना जीडी पी दा 2.5 परसं ठीक है इससे करके जदो कोविट दी सिच्वेशन आई पैंडमिक आया ओदो फिर सड़ी हॉस्पिटल्स लगा लो या फिर सड़ी जो हेल्थ सर्विसी जो बार निकल के आई है ठीक है और ऐसे तो इस सबक लेंदे होए सड़ी जो एकॉनमिक सर्वे इस दे विच सलाद इत परसंट साड़ी साफिशन्ट है और इस देनल की होना है इस देनल फिर जेड़े साड़े पॉकेट देविच्छो पैंट तो पैंटी परसंट तक खर्चा कट सकेगा साड़े हेल्थ दे उपर ठीक है ते पबलिक दे हथताने विच पैसा जाधा ठीक है और फिर एकॉनमिक जो ग्रोफ है वो भी अपने आपने जाधा होनिया जिक से 아니라 ना केड़ कीडी porus द॑ ज़रोरत और प्रति जह क नदर नंदिया कोँए गा इंडिय्या दा प्राइ वद इंधी प्राइवत सेक्टर हगे नगी वह जदो पैसा सड़े रिसर्च डेवलपमेंट वे जदो लगोंगे तैनना दिनाल सड़े थे लग-लग इन्वेंशन्स होन गियां उसे इन्वेंशन्स दिनाल असी मेक इन इंडिया जो है एन नो फिर सपने नो सकार कर सकांगे ठीक है इस तो बाद हेल्थ दे लही आयोश्मान भारत नाम दी जो स्कीम है एंड़ा भी बोला गया कि काफी जादा अच्छा इफेक्ट होया सी अध्य वाली जो स्लाइड है ए तो अड़े पेपर पॉइंट व्यू दिनाल काफी अच्छा इंपोर्टेंस रखेगी ठीक है तैतिक इंडेक्स दिता गया है इंडेक्स दा नाम या बारी किता गया है यानि कि केड़े चैप्टर नी वैसे केड़े वाली संस्था देवलों या फिर किस डॉक्यमेंट देविच इसनों बोल ला गया ठीक है तो सी याद रखोगे एकॉनमिक सर्वे दे दुरान इसने बारे देविच गल किती गया ठीक है और एदेविच दस् इंडेक्स देविच और एदेविच ना दो हजार बारा एंड दो हजार अठारा एनना दोना सालां दा कंपैरिजन किता गया अगर तुसी 2012 विच देखोगे तब बेसिक नीड दे मामले देविच इंडिया दिया काफी सारिया स्टेट्स है जो कि बहुत ही जादा बुरा प पंजाब परसेंट तो भी निचे चलिया गया या बेसिक नीड नू अपनी पबलिक दे पूरा करन दे विच ठीक है इस करके एनना देविच सुदार दी बहुत जादा जरूरत सी है ना अगर तुसी ऐसे ही एरिया नू 2018 दे विच दिखोगे तदे को छोटा जा एरिया रह गवर्नमेंट्स है या फिर जो सड़ी सेंटर गवर्नमेंट्स है एनने 2012 तो अठारा देविच लोगां दियां बेसिक नीड नू पूरा करन दे लिए बहुत जादा अच्छे इनिशेटिव लाई ने ठीक है जो की एक अच्छा साइन है सड़ी एकॉनमिक ग्रोथ ता और येस हुन अपा गल कर रहे हैं ग्लोबल इनोवेशन एंडेक्स दी ता एवी सड़ी इस वार अच्छी खबर लेके आया कि जो इंडिया ना एटो 50 कंट्रीज दे विच पोंच गया और इस दे बारे दे विच गल किती गई है सड़ी इस वारी दे सर्वे दे विच ठीक है ए कर रहे हैं कि जो इंडिया है एक ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स दे विच टो 50 कंट्रीज दे विच पोंच गया है पर अगर आपना पिछला रैंक देख दिया ता सड़ा 81 रैंक सिगा है ना इस दा मतलब असी बहुत जादा अच्छा परफॉर्म किता है इस सेक्टर दे है ना और इस दे नाल नाल एनना ने बुल्याया कि ना 2023 दे दुरान यानिकी 2023-2024 दे दुरान प्राइवेट ट्रेंज जोने एनना नों इंट्रोड्यूस किता जाएगा काफी लार्ज स्केल दे उपर और एनना दियां बिट जोने ए मेय 2021 तक पूरियां कर लेयां जान गिय यासी सदे एकॉनमिक सर्वे देविच और राइट देन एनना ने बोलया यानिकी प्रोड़क्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम इसनु लेंद्या गया तांकि मेक इन इंडिया जो अपना प्रोजेक्ट चाल रहा है ठीक है इसनु भी अच्छी तरह इंप्लिमेंट किता जा सक राइट और पूरे ग्लोब देविच असी अपने एक स्प्लाई चेन बना सकिये और इंडिया देविच जो प्रोड़क्शन होवे अननु फिर असी अलग लग कंट्रीज देविच डिफरेंट डिफरेंट टाइम देवर एक्सपोर्ट करिये एक्सपोर्ट करन दिनाल फिर जड़ी जो GDP है सड़ी जो economic growth है अपने आपी उपरवाल नो जाएगी है ना और एस स्कीम देविच ना दस सेक्टर ने जिनना नो की include किता गया और बोल लिया गया कि अनना दस सेक्टर देविच ना जड़ी इंडिया देविच प्रोड़क्शन है इसनों 100% अचीव किता ज क्यों एनना ने बोला कि जो सड़ा finance है जेड़ा सड़ा real sector है ठीक है और जेड़ी सड़ी stock market है इस वारी एनना देविच कार बहुत जादा gap देखनों मिले है अगर तुसी देखोगे stock देविच जो hike आया असल देविच सड़ी जो real financial sector है उसने विचोना hike नहीं आया ता ए ज तक असी जो सड़ा इस वारी दा economic survey है उसनों कर लिया complete राइट इस तो बाद जो सड़े ली दूसरा important section है ए है union budget दा 2021 बाई वाला ठीक है इस देविच्व मैं तानों easy समझांदी कोशिश करूंगी because इस देविच्व काफी सारे question बलन दे chances सुन देया ठीक है ता जिस तरह की अपा गल कीती सड़े finance minister कोन ने जी निर्मला सी था रमन एन्ना ने ही union budget पेश किता और एन्ना ने लगातार तीसरी वार एस budget नों पेश किता है और इस वारी ना एक नमी प्रथा चली है पता चाल जेगा वैसे next time देविच्व कि ये same प्रथा follow हुंदी है ये नहीं हुंदी की नमा होया इस वरी अन्ना नेना जदो budget पेश करन ली जाना सी उस तो पहला ए प्रेजिनेंट नों मिलन देली राष्ट्रपती भवन्दे वेच भी गए और एद्दा पहली वारी होया ठीक है अदर्वाइज डेरेक्ट जाया जान्दा सी union budget नों पेश करन देली ठीक है ब पहले एदा ने full time female बनेने finance minister जिनना ने की budget नों पेश किता और पहली वारी होया जदो इस वार paperless budget जो है इसनों पेश किता गया ठीक है और टैबलेट दे विच इसनों पेश किता गया सी और एदा वी theme तुसी अच्छी तरह याद रखना है आत्म निर्बर भारत and the nation first आत्म निर्बर भारत आपानों सबनों ही पता है कि सड्डा जो government of India है इस टाइम की कोशिश कर रहे ने कि असी हर किसे चीज दी production दे विच चाहे हो defense दा खेतर है चाहे हो technology दा खेतर है चाहे हो mobile दा खेतर है यानि कि कोई भी industry है ठीक है किसे वी तरह दी manufacturing है हर एक खेतर द जो import है इस टे उपर असी cut निर्पर रहे है ठीक है देखो जदो असी कोई भी चीज अपने इंडिया दे विच इंपोर्ट करके मंगोने आ राइट ता उस टे उपर साड़ा काफी जादा खर्चा होंदा है जो के साड़े forex reserve दे विच्चो जानदा है है ना अगर असी पॉलिसीजनों डैवलप करनों पर लगा सक दिया राइट दूसरी गल अगर असी आत्मनिर्बर हो जाने या ताउदिनल की होना है की हो सकते है कि असी कुछ surplus भी production करिये और उननों फिर एक्सपोर्ट करिये अलागला countries विच राइट और एक्सपोर्ट करनों की होएगा जी सनु revenue generate होएगा है ना और इस देनाल फिर जो सड़ी GDP है जो सड़ी economy है अपने आपी बूस्ट होएगी और जो दूसरा अंदे विस संकल्प है संकल्प of nation first यानि कि जो सड़ा देश है सड़ी हमेशा पहली priority रहेगा बाकी सारे चीज़ां बाद विच ओन गया ठीक है हाँ ज फाता होना चाहिए जो यानि कि छेए पिलर्चेड़े केड़े पिलर्च शामिल है थेक है तब फेला ता अब्विसली केड़ा रहना चाहिए है health and well-being राइट ता यानि कि लोगां दी health दे बारे देविच गल किती गई है और उनना दी well-being दे बारे विच गल किती गई दन physical and financial capital and infrastructure then re-invigrate in human capital ठीक है human capital मतलब जड़े इंसान हुन दिया है ठीक है ओ सड़े लई एक investment हागी ने किसे भी देश ते वीच अगर young generation जादा है ता ओते दी development automatically जादा ही हुन दिया ठीक है इसे करके इंसाना नों भी बोला जान दा है कि सड़े capital ही है ठीक है then minimum government and maximum governance तैना ने बोला है कि उन government यसी नी चाल दे कि यादा monopoly चले कि जो government है ओ गलत rules and regulations लेके आए और ता नों नीचे नीचे दबाए ठीक है तैना ने बोला है कि असी governance करांगे असी लोगां दे लई जादा काम करने है ओके then inclusive development 4 एस्पिरेशनल इंडिया ठीक है next minimum government and maximum governance यह आपा पहला कर चुक है sorry repeat हो गया है then innovation and R&D ता innovation दे खेतर दे विच वी असी है थे कम करने है राइट ता सारे दे सारे छे पिलर तुसी याद रखोगे और राइट पहले विच्छों तुसी लेलो health नूँ ठीक है दूसरे विच्छों तुसी लेलो infrastructure नूँ ओके तीसरे विच्छों तुसी लेलो governance नूँ चोथा तुसी लेसक देओ एस्पीरेशनल इंडिया नूँ देन पंजवेदे विच्छों सी लेसक देओ इनोवेशन नूँ एंड छे में विच्छों सी लेसक देओ आर एंडी ठीक है इस तरह करके तुसी कोई कोई कीवर्ड उठा लेना और ये छे दे छे पिलर नूँ याद रख लेना ओके जान देने ओके और एंडी प्रेजेंट किता जानते हैं एस्टीमेशन करन देनालनाल एंड विच अनना दे बेस देओपर फ्यूचर देविच केडिया केडिया पॉलिसी गवर्नमेंट ओफ इंडिया वलो लेके आयां जान गया इस ते बारे देविच गल किती जान दिया ह बजट दे विची ठीक है so that जो गवर्णमेंट ओफ इंडिया है इंडिया दी ग्रोथ एंड डेवलोपमेंट देले ही कम कर सके ओके येस इस तो बात गल कर रहे हैं आपा बजट दे हाइलाइट्स ओके तहते में जिनना में तहनु डेटा दिता हो है न स्टाटिक डेटा जो इसलिए याद रख लेना ओके ता देखो इस देविच बोल लिया गया कि जो फिसकल डेफिसित अगर आपा गल कर देया जीडिप पॉइंट ओफ यू दिनाल ठीक है तो ट्वेंटी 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 वन दा जो टार्गेट सीना एसीगा 3.5 परसेंट और बाद दे फिर कोविट तो बाद रिवाइज किता गया 9.5 परसेंट ते लिया अंदा गया ठीक है 2021 और 2022 दे लिए अगर आपा टार्गेट देख दिया ता एक इनना लिया गया है 6.8 परसेंट ठीक है यानि कि स्लाइटली यह फिर थोड़ा जा कटाया गया ओर राइट देन अगर सेक्टर ने सब्तो जाधा शेर दिता है 55 परसेंट ते तो आनों पता ही है कि इंडिया देविच इस ताइम जो सर्विस सेक्टर है सब्तो जाधा साधी GDP देविच हिस्सा पान दा है ना और और वाले टाइम देविच भी जल्दी सर्विस सेक्टर दा जो शेर है इस दे कट फोरेस्ट्री एंड फिशिंग बट कोविट दे दुरान सानु एग्रीकल्चर नहीं बचाया है इस तो बाद आपा देखना है ओवले सेक्टर जिस देविच गवर्नमेंट सबतो जाधा पैसा अर्न कर दिया है तो 36% जो है एसानु मिल दाया बोरो यानि कि जो उदा आर लेन सानु जी एस्टी तो मिल दाया यानि गवर्नमेंट ओफ इंडिया नू एंड थर्ड नंबर दियो पर इंकम टेक्स तो मिल दाया फोटीन परसंट तहीं तो सी टोब थ्री जरूर याद रखना है ओके सब तो जाधा कि तो मिल दाया देन जी एस्ट वाला एंड इंकम टेक् एक क्रीब 3.25 करोड होगी जो कि तो सी कह सकती हो कि धिरे-दिरे करके वद के 6.50 करोड पहुंचे एहे 2020 दे विचे यानि कि पहला सी 3.25% टेक्स रिटर्न नो फाइल करन वाली एदा मतलब ए नहीं हैंगा कि अनने टेक्स देई दिता ए टेक्स पेर नहीं हगी ठीक है क्यों टेक्स पे नहीं करना पहर है उन्दा टेक्स जीरो है जो पेडल है ठीक है एक देक्स फाइल करन वाले परसंदी गल हो रही है तो टेक्स फाइल करन वाले पहला होने सी करीब 37 करोड ठीक है और हुन 2000 वीदे विचे हे सड़े छे करोडे करीब आगे और राइट ते देखो काफी सारे एड़ान दे लोग ने टेक्स पेर है जिनना ने डिरेक्ट टेक्सिस दे लेई विवाद से विश्वास स्कीम नो अपनाया सीगा एक एड़ी स्कीम है एक गवर्नमेंट ओफ इंडिया ने उनना परसंदेली लेंग दिया है जिनना ने टेक्स पे नहीं किता ठीक है और गवर्नमेंट की चारी है कि असी गलबात दे नाल याने कि विश्वास दे नाल आसी एनना दे जो विवाद है गया है जो चगड़ा है ग यह इनननो फिर फाइल किता ओके देन आप देख रहे हैं गवर्नमेंट ओफ इंडिया ने उपरो तक किती जी कमाई नीचे जी खर्चे केड़े केड़े हुन देया है जित्थे जादा गवर्नमेंट ओफ इंडिया केड़े फील्ड दे विच खर्चा कर दिया ठीक है तब पहले नंबर दे उपर बोरो इसी ना जिस तो सानु जादा पैसा आ रहा है सी चाहिए उकमाई नहीं था उन्हों बोरौं दे वपर ऑंपर सानु-पे करना पया था 20% तक सानु-पे करना पे न और सक्तों जाधा खरचा गर्मंबंड ओफ इंडिया था ऐसे इंटरस्ट नो पे करन दे वेची हुंदा है ठीक है और अगर आपा दूसरे नमबर ते गल करिए तजेडे साडे स्टेट नो टेक्स देने पैंदेने या ड्यूटी देने पैंदिया है यानि कि स्टेट दा शेर जो गवर्नमेंट ओफ इंडिया यानि सेंटर गवर्नमे उन्हों पता ही होएगा सेंटर सेक्टर स्कीम केडियां और सेंटरी स्पोंसर स्कीम केडियां पूरी तरह हंडर परसेंट सेंटर वल्लों चलाईयां जांदिया है और सेंटरल स्कीम राइट पर जेडियां जो जिननना दे विच्छ स्टेट दा वी विच्छ शेयर हुंदा इस तो बाद आपा देख रहे हैं कि यूनियन बजट दे दुरान जो गवर्नमेंट है और इस करके फिर गवर्नमेंट ओफ इंडिया ने एनना दी उदार लेंदे जो लिमेट है इसनों इंक्रीज किता इस दे नाल नाल पबलिक सेक्टर एंटरप्राइजीज जो है गिने एनना नो प्रेवर्टाइज भी किता है ठीक है और बहुत बड़े और लार्ज स्केल दे उपर प्रेवर्टाइजेशन किती जा रही है और फ्यूचर दे विच्वी ए जो प्रेवर्टाइजेशन है खतम होएगी यानि की मॉनेटाइजेशन आना दे चल्दी ही रहनी है इस तुबाद जड़े माइगरेंट वर्कल्स सीगे यानि की जड़े एक जगा तो दूसरी जगा कम दे तलाश दे विच जांदे ने ठीक है ओनना देली वन नेशन वन राशन कार्ड नाम दी स्कीम लेंदी गई इस स्कीम दे विच की होया देखो जदो तुसी पहला मालने हो तुसी रहन दे हो जी यूपी दे विच और तुसी पंजाब दे विच आगे कम करन दे ली तुसी माइगरेंट हो गया थी तो जीड़ा तो डारू यूपी दे विच बन्या होया राशन कार्ड है ए फिर पंजाब दे विच नहीं चलदा सी जिस दे करके राशन कार्ड दे उपर जो फ्री दे विच राशन या कोई स्कीम आन दी सी ओ तुसी पंजाब दे विच अवेल नहीं कर सकते सी राइट पर हुन की हो गया या कि एक राशन कार्ड जो है ए उन पूरे देश दे विच इस दे नाल फेर तुसी किसे वी जगां दे उपर है गयो ते तुसी किसे होर जगा ते अगर माइग्रेंट कर गे ता तुसी एथे विच अपने सेम राशन कार्ड दे उपर जिड़े फाइद दे आ उननों ला सकते हो ठीक है इस दे नाल नाल फ्री फूड ग्रेंश आया कि जो अपना रूरल इंडिया है हना एते बोलेया जांदाया कि कुछ मिनिममम वेजीज दे उपर ठीक है गर्मेंट ओफ इंडिया ही ए चिज़ां प्रोवाइड करेगी कि एथे दे जो मजदूर है गया है उनना नों कटो कट सो देंदा जो मजदूरी है सो देंदा ज जो पॉर्टल है इसनों स्टार्ट किता गया राइड किस लई सो दैट की कोविट दे दुरां जो बच्चे है गया है ओ ओनलाइन एडूकेशन देना जूड़े हो इने क्योंकि स्कूल बांद सी गे एनना दी एस एडूकेशन नों बूस करन दे लिए विद्या प्रोग्रे है छोटे बिजनस जो खतम हो चुकिया एनना भी बूस किता जा सके ओर राइड और इस देनानल एमसमीदी डेफिनिशन दे विच वी चेंच ले आंदा गया और यह बहुत जादा लंबा टॉपिक रहेगा डेफिनिशन वाला अगर तो अन्दियों पर वीडियो चाहिए हो दो कोविड आया ठीक है कोविड दे दुराद साड़ी खुद दी इंडरस्टी वी निचे गईया है ना ते गम्मेंट ओफ इंडिया ने बोलया कि बारों दी फिर होन फोरन इंवेस्टर्स दो सो क्रोड तो तक दी जड़ी प्रापरटी है या दो सो क्रोड तक दा जो इस तो बाद इस टाइम जो बहुत ही जादा निउस दे विच है साड़ा एगरी कल्चर एंड अलाइड सेक्टर हैना एंडे विच गवर्नमेंट ने केड़े रिफॉर्म किते ने तो अनू पता ही है कि एगरी कल्चर दे विच तीन कानून आये ने हैना और ऐसे ही कानून दे अगेंस्ट जो किसान है गिने यह बहुत लंबे टाइम तो करीबन एक डेट साल हो चुका है या जदो की जड़े किसान है गिया है डेली दे बॉर्डर दे उपर बैठे होई ने हैना ताकि गवर्मेंट ओफ इंडिया एनना नो वापिस ले एना ही रोस नू देखते हो अमेंडमेंड लेंदी है ठीक है इस तो बाद जड़े अनिमल हस्मेंटरी दा इंफ्रस्ट्रक्चर हुंदा है एस नू भी डैवलप करन दी कोशिश किती गई है ठीक है देन फार्मर्स नू काफी सार्यां स्कीमा दिनाल लोन एंड क्रेडिट जो है जादा देन दी आयने जेडे तिन बिल आये है खेती वाले ठीक है अगर एनना दे उपर तानू वीडियो चाहिए दी होवेगी ता प्लीज तुसी एनना बारे भी मैंनो बोल देना अगर एग्रिकल्चर दिया स्कीम देना रिलेटेड स्पैशल वीडियो तानू चाहिए तामी तुसी मैंन में हजार करोड सीगा ठीक है और इस वार याननू दो लख तेई हजार अट्सो चाली करोड लेंदा गया है तुसी समझ पारे होगे कि 137 पर्टेंट दा यूज इंक्रीज आया है है हेल्थ केर देविच राइट और यह तो अनू सब नहीं पता है कि क्यों आया होना है कोव कि 64,000 क्रोर दे करीब जो है एलोकेट किते गएने इस वारी दे बजट देविच ओके देन 17,000 पिंडा देविच 11,000 अर्बन एरिया देविच हेल्थ एंड वेल्नेस सेंटर्स नू भी ओपन किता जाना है या देन एनना ने बोले है कि इंटेग्रेटेड पब्लिक हेल्थ दिए जो लेबरेटरीज है एनना नू देश ते हर एक डिस्टिक वेच सेट अप किता जाएगा बिकर्स कोविट दे दुरान जदो टेस्ट किते जाने सी तर टेस्ट दी जड़ी स्टार्टिंग दी सड़ी हालात है पहुत जादा मारी सी हैना सड़ी को लो प्रॉपर एक डिस्टिक देविच लेबरेटरीज खोलने जाने गया इंटेग्रेटेड पब्लिक हेल्ट लाब्स ठीक है डैन नेशनल सेंटर फोर डिजीज कंट्रोल इसनों होर वी जादा पावरफुल बनाया जाएगा होर वी जादा स्ट्रेंदन किता जाने ठीक है तांकि अलाग बोले गया कि अगर जुरूरत पाएगी ता इस जो रकम नों होर वी जादा वदाया जा सकता है ठीक है इस तो बाद न्यूमो कॉकल वैक्सिन जो है गया है एनना नों पूरी कंट्री देविच रोलाउट किता जाने एट प्रेजेंट अगर आपा देख दिया ता यह सिरफ पांज स्टेट्स देविच्छी जो इंप्लिमेंट कितिया जान दिया ठीक है पर हुन एनना नों पूरी कंट्री देविच एस वैक्सिन नों रोलाउट किता जाना है ओके इस देन आल फेर पंजाह हजार दे करीब बच्चान दिया जो मोता है एनननों ली हुंदिया जडि नुट्रीशन प्रोग्राम जड़ी हागया है एनना दोनना नों आपस देविचना मर्ज कर देता जाएगा ठीक है देन एते ना 2.0 यानि दूसरा एडिशन मिशन पोरिशन दा इसनों भी लॉंच किता गया ओके किसले किता गया है तांकि जड़ा नुट्रीशनल कंटेंट है इसनों बदाया जा सके जड़े बचे को पोशन दा यानि की माल नुट्रीशन दा शिकार हुंदे है उनना नों फेर बचाया जा सके ठीक है आफ्टर डैट अपा गल कर रहे हैं फिटनेस टेस्ट इन ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर्स फोर वहिकल्स हुन उपर तापा ग है नहीं गडिया आधा यान पना घल कर रहे है सड़यान घडियां धी सड्यकारां धी सटे आल आटो ती यानिकी जड़े साड़ा ऑठोंवई bogशल्स सप्छ इना रहा हुन साल थो पुराना अगर तड़ा या commercial vehicle है या फिर वी साल तो पुराना तड़ा personal vehicle है ठीक है ता एन रौन तुसी as fitness center देवी के लेकी आओब और ए तुसी याद रखना है कि commercial vehicle लेकीने साल है और personal vehicle लेकीने साल ने ठीक है ता जदु एन रौन तुसी as fitness center böyle के लेके आओगि तो इते फिर एना दी मुरमत या फिर एना दी स्क्रैपिंग, दोना चुक जो कुछ भी किता जा सकता है तो इते आएगी फिर वहिकल स्क्रैपिंग पालिसी, और ये वलैंटली है यानि कि जबर्दसी नहीं हैंगी कि तो अड़ा वहिकल पुराना हो गया तो अच्छा पैसा दिता जाएगा अधरवाइस जदो अपनी गड़ी 10 या 20 साल पुरानी हो जान दिया है तो उस तो बाद फिर अपनों कबाड़िये नो वेचन दो बिना और कोई भी ऑल्टरनेट दिखना ही नहीं है ता जिस दे की जादा सनु पैसे नहीं मिल दे है ना पर इस वारी जो वेहिकल स्क्रैपिंग पॉलिसी लेके आंदी गई है इस दे नाल फेर तरनु स्क्रैप ता उत्थे दे दिता जाएगा और फेर तरनु इंदा अच्छा पेमेंट भी मिल जाएगी ठीक है ता इस दे नाल गवन्मेंट और पबलिक दोना दाई बैनिफिट होगा इस दो बाद उन अपा गल करन लगया इस वारी इंडस्ट्री सेक्टर दी ठीक है तकरीब 1.97 लाग करोड जो है ए प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम्ज नू दित्ते गईने ठीक है तैदे विच जेडे टेक् टेक्स्टाइल पाक बनाये जाने ने आण वाले तीन साला दे अंदर अंदर तैस तनू पता होना चाहिए कि तिन साल दे विच किनने मेगा इंवेस्टमेंट टेक्स्टाइल पाक एस्टैबलिश किते जानगे ता याद रखोगे एन दी गिंती रहेगी सत ठीक है ए किसले क किते जा रहे है ताकि एन अदि साहिता दिनाल जो इंडिया है एननू ग्लोबल एक्सपोर्ट चैंपियन बनाया जा सके सड़्े एक्सपोर्ट दे विच वादा किता जा सके जो की एस टेक्स्टाइल पार्ग दे विच प्रोडक्शन करके किता जाएगा ओके अप्टर दैट जो National Infrastructure Pipeline ए प्रोजेक्ट क्यों आया है देखो एनू ना दो हजार उन्नी दे विच स्टार्ट किता गया सी गा और एदे विच ना अर्बन एरिया देविच प्रोजेक्ट जो हगया है एनना नो लांच किता जाना है ठीक है और इंडिया अंडर नैशनल इंफ्रास्ट्रॉक्ट्चर पाइपलाइन दे अंडर ओके देन एतेक चीज़ हो रियाद रखनी है एनना प्रोजेक्ट नो हेल्प करन दे लई डेवलप्मेंट फानैंशल इंस्टिटूशन जो हगया है एनननो सेट अप किता जाना है ओके दन भारत माला परियोजना एवे याद रखोगे भारत माला परियोजना दिलेई 11,000 किलो मेटर दा नैशनल हाइवे कोरिडोर जो है इसनो बनाया जाएगा ताइस याद रखोगे भारत माला परियोजना जिस दिनाल इंडिया दे नैशनल हाइवेज रोड्स वगेरा जो हगया है एनननो डेवलप्म किता जा रहे है ठीक है और इस दिनाल अगर आपा रेल इंफ्रस्ट्रक्चर दी गल कर दिया ताइस दर टार्गेट येर तुसी याद र जाएगा 2023 तक अगैन इंपोर्टेट ठीक है इस दे नाल नाल इंडिया दे विच्छी बनिया ऑटोमेटिड ट्रेन प्रोजेक्शन सिस्टम इसनू भी लॉंच किता जाएगा सड़े मेक इन इंडिया दे सपने नू पूरा करन दे लिए इस तो बाद हुन आपा वाद जान अर्बन क्लीन इंडिया मिशन दीवी गल किती गई है और अर्बन स्वच भारत 2.0 मिशन जो है इसनू लॉंच किता गया और एदे विच की बोले है वेस्ट फ्रोम अर्बन कंस्ट्रक्शन यानि की ता नू पता ही है कि अलगलग जगाद उपर जदो कंस्ट्रक्शन हों द आया इस दी मैनेजमेंट भी किती जाएगी विकर्ज बहुत ही जादा बिमारियां दा कारण बंद है साड़ा फीकल ड्रेन ठीक है इस तो बाद एयर पॉलुचन नू भी अर्बन एरिया दे विच कंट्रोल किता जाने है और एनना देली 42 अर्बन सिटीज है ना एनना नू फिल हाल देलेई चूज कीता गया और एथे वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट भी लगाये जाने यानि कि जिना भी फाल्तूदा पानी है थे एननो ट्रीट किता जायेगा धिक है और एननो ट्रीट करके फेर एननो पीन योग बनाया जायेगा या फिर एग्रिकल्चर देले जल जीवन मिशन जल जीवन मिशन देली 2.87 लाक क्रोड रुपीज स्पेंड किते जानगे ताकि क्वैलिटी लाइफ नू अचीव किता जा सके ठीक है उस तो बाद लिक्विड वेस्ट मानेजमेंट इस दे विचना 500 अमरुत सिटीज नू इंकल्यूड किता गया ओर राइट हाँ जी ता इस तो बाद असी गल करांगे हुन साड़े बैंकिंग सेक्टर दी ठीक है तब बैंकिंग सेक्टर दे विच जो डिपोजिट इंशोरेंस कवर है बैंक दे लेई जो एथे दे कस्मर्स होनगी न उननू पहला मिलदा सी है 1 लख हुन मिलेगा 5 लख दा डिपोज हुनुल therefore 5 लाख रुपई पहल दा सि जदो कोई बैंक 20 लाक रुपे पहिया है तब बैंक सीरफ एक लख रुप diamonds वापिस किर दा सी चार लाख रुपeur दो ऑडे बैंक दे नाली क्वर ुप जाल की इस वारीद आज जो बज़त आया उच्टि कोष पेह किस्ट में 2017 आज mm5 यानि कि यह दो मिल जाएगा और पांज दूब जाएगा ता यह लिमेट रखोगे कि हुझे जो डिपोजेट इंशॉरेंस कवर है कस्टमर्स दे लिए बैंक दे पहला हुझा से एक लाक जिसनुँ नुब पांज लाक रुपे कर दिता गया है ठीक है इस तो बात गल करांगे सरफेजी एक्ट टूथाजन टू दी ओके इस देंडर की बोले गया है कि मिनिमम लोन साइज जो कि डेट रिकवरी देली हुंदा सी ना पहला हुंदा सी गा किन्ना जी पंजाल अख हुन इसनों रिड्यूस करके 20 लाक रुपीज कर दिता गया है मतलब मालो कोई पर्सन है अगर ओ बैंक तो लोन लेंड लेंदा है ठीक है पंजाल अखुर पेदा और फिर बाद चोन दा गबन कर लेंदा है यानि कि मुड के उन्हों वापस ही नहीं कर दा है ना त्योंकि हो गया जी डिफॉल्टर बन गया राइट हुन जेड़ों डिफॉल्टर बंदा है गया उन्दे तो सरफेसी एक्ट 2002 दे अंडर रिकवरी किती जान दे सीगी ठीक है ते अन्दे विच ना जो गर्मेंट ओफ इंडिया है उन्दे विच ए मतलब बैंका नो अलाओ कर दिन दी सीगी कि तुसी ना हुन एन्दे जड़ी प्रॉपर्टी है गया ऐस बंदे दी एन्नो तुसी निलाम करके और आवदा पैसा ले सक दियो ठीक है ते हुन की बोल दिता है पर मान लो किसे ने उननजा लाखुर पेदा गबन करता ठीक है तब फेर तुसी सरफेसी एक्ट 2002 दे अंडर कोई वी बैंक या कोई वी फानेंशल कंपनी उस परसंद अगेंस्ट कारवाई कारे नहीं सक दी सी ठीक है ते इसलिए हुन की कर दिता है हुन एन्ना ने बोल दिता है कि एवली लिमिट नो रिड्यूस करके 20 लाक कर दिता गया यानि कि अगर तुसी वी लाक रुप एदा लोन लाक के गबन करोगे तामी तो अड़ी जो प्रॉपर्टी है तो अड़ी जो एसेट सेगे ने एन्ना नो फिर की कर दिता जाओगा निलाम कर दिता जाएगा ठीक है तेहन दे वी जड़ा मिनिममम एसेट साइज अगाया एं हंडर्ड करोड होना चाहिदा या एन्बी एक्सीस देली ठीक है इस तो बाद अपपा गल कर रहे हैं कि सैबी एक्ट नाइटी नाइटी टू डिपोजिटरी एक्ट नाइटी नाइटी सेग्स सिक्योरिटी कॉंट्रैक्ट्स रेगुलेशन अक्ट 1956 एंड गवर्न्मेंट सिक्योरिटी अक्ट 2007 एनना सार्या नूहीं आपज वीच मर्ज कर दिता गया और एक कोड बना दिता गया सिक्योरिटी ज मार्किट कोड ठीक है इस कोड दा तुसी नाम याद रखना है इस तो बाद जेडी साडी सोलर एनरजी कॉर्परेशन ओफ इंडिया है इसनों एक हजार करोर दी एडिशनल कैपिटल जो है ए दे दिती गई है यानि वद्धू पैसा इसनों दिता गया इस तो बाद जो FDI दी लिमेट है यानि की फोरन डिरेक्ट इन्वेस्टमेंट दी लिमेट केड़े सेक्टर दे विच इंशोरेंस कंपनीज दे विच एननों इंक्रीज कर दिता गया 49 परसेंट तो हुन 74 ठीक है ए कितना देखो जिदना कि तुस्ही नाम सुने ओना है बजाज अल्यांस था ठीक है इस दे विच जो अल्यांस है ए फोरन डी है न कंपनी ठीक है पर ए की कर सकते सीगी ए पहलना सीरफ और सीरफ 49 परसेंट तक दा ही शियर दे सकते सी पर बात देविच हुन की कर दिता है हुन फोरन कंपनी इंशॉरन्स देविचना 74 परसेंट तक दा शियर दे सकते न गया इस तरह फिर क्यों एगा फोरन दी जो ओनर्शिप है ए एलाओ हो जाएगी है ना बट इस दे लेई काफी सारे स्टिक्ट रूल्स और डेगुलेशन भी रखे गए ने तांकि जो साड़िया इंडियन कंपनीज है उन्हा नो इस दा काटा ना होई ठीक है इस तो बाद एसेट री कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड इसनो सेट अप किता जाएगा तांकि जिनने भी साड़े स्ट्रेस्ट डेप्ट है गिने यानिकि ओवले डेट जिनना नू वापस ही ने किता जान्दा करजा लेके उन्हा नू टेक ओवर करन दे लेई या फिर उन्हा नू कं लेकेड़ी जगा नू दिता गया तब वीट दे लेई 75,000 करोड दे करीब दिता गया राइस दे लेई 1,72,000 करोड पल्सी दे लेई 10,530 करोड ओके इस दे नानना लिक स्कीम आई ऑपरेशन ग्रीन स्कीम एक क्यों लेंदी गही है एक स्कीम वसी पहलना दे चल रही है पर यह स्कीम जो है सिर्फ तिन क्रोप्स दे विच सी टमैटो पटेटो और अनियन ऑके पर हुन नो 22 क्रोप्स दे विच पैरिशेबल क्रोप्स जडियां की जल्दे खराब हो जान दिया ठीक है हुन बाई पैरिशेबल क्रोप्स नो ऑपरेशन ग्रीन स्कीम दे अंडर कवर कर लेया गया है तो यह वी तुसी याद रखोगी और राइट इस तो बाद हुन अपा गल कर रहे हैं कि एक हजार होर मंडिया नूँ इनाम दिनाल यानि नैशनल एग्रिकल्चर मार्केट दिनाल जोड़ दिता जाएगा जो कि दो जोड़ दिता गया ठीक है ओके हुन अपैती गल करन लगया जी एडुकेशन सेक्टर दी तो एडुकेशन सेक्टर दे विच बोल्या गया है कि सो नवे सैनिक स्कूला नू खोल लया जाएगा और एक हायर एडुकेशन कमिशन दी स्थापना किती जाएगी और एक सेंटल यूनिवरसिटी बनाई ठीक है देन एकलव्या मोडल रेजिडेंशल स्कूल साधे सबसो होर खोले जाने है ट्राइबल एरिया दे विच ठीक है ताकि जो ट्राइबल एरिया दी लोग है गया है ओनना नू भी एडुकेशन दी सुविदा दिती जा सके देन नैशनल लेंग्वेज ट्रांसलेशन मि मिसलेनियस अनाउस्मेंट्स देख लाने है जो की इंपोर्टेंट से गिया इस वारी दे यूनियन बजट देविच और जेड़ेवी स्कीम आएगी इसनू तुसी डिटेल देविच एकवार जरूर पढ़ लाना और अगर तानू स्कीम जे उपर चाइदा होएगा सेशन द इस दे अंडर की गैस कनेक्शन बंडे जानगी है ना और एदे विच्चे सो होर डिस्टिक्स नू भी इंकल्यूड किता जाना है ओके देन नैशनल हाइड्रोजन एनर्जी मिशन इसनू ल्यांदा गया किस लही ताकि ग्रीन पावर रिसोर्सीज देनाल जो हाइड्रोजन है ना एन्नो एक फ्यूल दी तरह यूज करन दे लही प्रोडक्शन किती जा सके एक इसलिए किता जा रहे है ताकि जड़ा सड़ा इन्वाइन्मेंट है इस दे विच्च सुधार लेकि आया जा सके है ना देन डिस इन्वेस्मेंट किती जाएगी दो पब्लिक सेक्टर बै दिता गया ठीक है जिस दी एन्नाउस्मेंट होई सी सड़े यूनियन बजट दे विच ओके एक जन्रल इंशॉरेंस कंपनी दी डिस इन्वेस्मेंट होनी है और लाई सीधा जो आई पी हो है इसनों भी वेच्च्या जाना है ठीक है देन पहला डिजिटल सैंसर्स ए जो दी डाइमंड जुबली हो रही है जदो गोवा पॉर्चुगीस्तों अजाध होया सीगा ठीक है ता इसने लही ही एन्दी सेलिब्रेशन दिली थ्री हंडर्ड करोड रुपीज गोवा नू दिते गए ने पहला अन्मेंड मिशन गगन यान इसनों भी लॉंच करन दी गल कि देने राइट इस तो बाद असी जो सेशन करना है इस दे वी चसी करन्ट फेस नू डिसकस करांगे एकॉनमी देना रिलेटेड ठीक है जिस दे वी चसी जैनवरी 2021 तो लेके सेप्टेंबर तक दे 50 most important एकॉनमी दे करन्ट फेस नू देखना है ठीक है तब पहला कुशन ऄद्या वहिकल स्क्रैपिंग पॉलसी देख्या अपा हुने होनेग पड़ी सी न अपने Economic Survey दे वीच राइट वहिकल्स क्रैपिंग पॉलसी अनौ इंस्ट बाई Road और ट्रांसपॉर्ट मिनिस्ट्री मन्तराला है मतलब अनौने वहिकल्स क्रैपिंग पॉलısı नू अनौन्स क अंदली प्रोवाइड किती जाएगी एंदे विचना इक्सेस दिती जाएगी वाहन डेटा बेस दी नाल ओके और वाहन डेटा बेस दी उपर ही पता चल सकेगा कि केड़ा वहिकल है किन्ने साल पुराना है ठीक है तो इस दे विचना एक इसु किता जाएगा सर्टिफिकेट जदो तुसी अपनी registration करवाओगे अपने वहिकल नू scrap करन दे लई ठीक है ता deposit दा certificate मिलेगा उस तो बाद जदो तो अड़ा वहिकल scrap होएगा ता उस ता भी तौन्वे एक certificate इशू किता जाएगा ठीक है और देखो एस दे नाल याद रखना है कि जो RVSF है ना एननू National Crime Record Bureau दो नाल भी अटाच किता जाएगा किसले किता जाना है क्योंकि एथो यह नहीं पटा चलेगा कि अगर कोई चोरी दा वहिकल एनना देखो लो scrap हों देली आएगा ता फिर उन्हों उससे टाइम पकड़ा जा सकीगा ठीक है और यह जड़े वहिकल मालनों तुसी एक state दे विच स्क्राप करण देली रेजिस्टर करवा लेया ठीक है फिर तुसी दूसरी state दे विच मूव कर गे ओके ता इस state दे विच जाके वी तुसी उससे सेम रेजिस्टेशन दे उपर ना अपने वहिकल नो एथे दे किसे वी रेजिस्टर जड़ा scrap facility वाला सेंटर होएगा ओते जा ट्रेड पॉलिसी है एननों मार्च 2022 तक देली एक्स्टेंड कर दिता गया और राइट तदेको जेटे सड़े कमर्स मिनिस्टर हैगे ने पियूश गोयल एनना नहीं एनाउंस किता एस एक्स्टेंशन दे बारे दे विच्छ ओके और ए पहलना जो है 30 सेप्टेंबर 2021 नो ख 2015 तो 20 वाली चल रही है एननों पहलना मार्च 31 2021 दे विचना एक्स्टेंड किता गया सिगा 30 सेप्टेंबर 2021 तक देली ठीक है तेहुन नो दुबारा तों मार्च 2022 तक देली एक्स्टेंड कर दिता गया और और एस पॉलिसी दे अंडर की हुदा या एन्दे विचना गवर्न हुन एते गल हो रही है फोरण ट्रेड पॉलिसी दी एननों लांच कदो किता गया जी एननों 1st of April 2015 नों लांच किता गया सिगा केडे मिशन देंडर मेक इन इंडिया मिशन देंडर ठीक है इस दे नाल नाल डिजिटल इंडिया स्किल इंडिया इस ओफ डूइंग बिजनस गयरा जिन्यावी स्कीम्स है गया है एनना सारया दिन आली सड़ी फोरण ट्रेड पॉलिसी नों जोड़या गया है ओके और इंडिया दी एकॉनोमिक ग्रोथ दिली बहुत जादा इंपॉर्टेंस रख दिया है ओके क्वेशन नबर 3 आर बी आये मॉनिटरी पॉलिसी अंच रख्याया ठीक है और छे मेंबरां दी जो मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी है जिनना दे हैड को ने जी गवर्नर शक्तिकान दास है ना एनना ने जदो इस वारी अपनी मीटिंग किती ता ए सारे दे सारे रेट अंचेंज रखे गई ठीक है तो यह रेट ता नों हंडर्ड परस रॉइच कि हुनद है रेपो रेत हो हुनदा है जेडे पैसे अपर याणी ज्यडे रेट ओफ इंटरस्थे तो पर और भागी बैंक नों पैसा उदा आर दिंदी है ठीक है तो रिवर्स रैपो रेट कि हुंदे ए रेपो रेट दा बिलकुल उल्टा हुनदा है ओ वाला रे बैंक रेट भी 4.25 परसेंट है CRR यानि कैश रिजर्व रेशो ए 4 परसेंट रखी गई है CRR की हुंद है एक कैश रिजर्व रेशो और रेशो हुंदी है जो कि कोई भी बैंक RBI दे कोलों कैश दे रूप दे विच रख दाया ठीक है तो फिर जदो भी कदी एमेर्जेंसी जरूरत पेंदी है तो RBI ऐसे ही पैसे दे विच्चो बैंक दी हल्प कर दाया ठीक है दन SLR यानि की स्ट्चुचरी लिकबिडिटी रेशो एज दे विच कैश दे नाल नाल बाके फोर्म दे विच्वी जो पेमेंट हगी है रखी जान दी है ठीक है यानि की सब्सक्राइब कर दोड़ा डिस्कस कार लाने या ठीक है विच्वी तोड़ा इंपोर्टेंट रहेगा ओके जड़ी मोनेट्री पॉलिसी कमेटी हुन दिया ना एक मेटी इंडिया दे विच्च बैंच मांग जड़े रेट हुन दिया एनननों फिक्स करन दिली रिस्पॉं तो अबीट इस प्रोटेंगर मेटी एक्स ओफिशी चेर्मेन दिया इसे करके इस वारी फेर फिर दे चेर्मेन कौन हेंगे ने गवर्नर शक्तिकान दास और राइट और एस कमेटी देवे जिमेंक आपा हुनने देख्या कि छे मेंबर हुन देने ओके और एनन छे मेंबर द कोई भी नॉमिनी हुन्दा या एन्नों कदी भी री अपॉइंट नहीं किता जान्दा एस आर्बेई दी मोनीटरी पॉलिसी देविच और एन्दा अगर तुसी देखोगे कि इंपॉर्टेंस की हगी है ता एन्दे विच जिस तरह पहुने पढ़िया कि रैपोरेट रिवर्स रैपोरेट, CRR ये सारा कुछी मोनीटरी पॉलिसी जड़ी कमेटी है ये ही देख दिया है इंट्रोड्यूस कर दिया ओके कोईशन नंबर फोर विच रीचेंड इंडिया सॉवरेंस रेटिंग आट बी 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 नेगटिव ता देखो जोड़ा फिच है न एक है एक ग्लोब लेवल देखो पर क्रेडिट रेटिंग एजनसी है एनने इंडिया दी जो सॉवरेंन डेटिंग है ए रखिया जी ट्रिपल बी नेगटिव ओके ता ट्रिपल बी नेगटिव दा मतलब हुन अगर आसी किसे वी जगा तो किसे वी इंटरनेशनल और्गनाइजेशन तो लोन करजा है ना इंटरनेशनल और्गनाइजेशन जा ए थोड़ा जा वद्य है ठीक है और एनननु लग रहे है कि इंडिया अपना करजा टाइम ते नहीं मोड पाएगा इसलिए फिर एननु रेटिंग दिते गी है ट्रिपल बी नेगटिव ओके ता इंडिया दे अगर अपा सीज मार्केट तों जो मनी रेज करना बहुत ही जादा मुश्किल हो जाएगा सड़ी गवर्नमेंट दिलाई ठीक है तेंदे विच अलगलग लेवल दे उपर अलगलग रेटिंग दिती जान दिया है जिस तरह की हाई क्रेडिट अगर होएगा ओं हुन दिया जी ट्रिपल होएगा सेपज मीडियम क्रेडिट देलाईएएग यूस तौ निशे जन्यावी डेसिटिनेकनेशन लुए ही जाहेओ डबल व फॉंप ग्यातिफ होएग फाहरे लोग क्रेडिट क्वएलिटी система निए धिकान देने और लोग क्रेडिट क्वालिटी तु की बोले हम दभान जंक बॉंड जे नाम तो जाने आ जान्द है Question number 5 GST revenues touched all time high of rupees 1.41 lakh करोर in April ता April दे महिन्य दे विच हुन तक दे सब्तो जादा GST दा revenue GST दा tax इकठा होया किनना 1.41 lakh करोर rupees ठीक है ता जेडा gross revenue है गया goods and services tax दा यह हुन तक दा सब्तो जादा high रहा April दे विच March दे विचे किनना सी गा 1.24 lakh करोर और GST है की एक indirect tax हुन दा है और दे विच ओल्मोस्ट इंडिया दे सारे ही indirect taxes नू submerge कर दिता गया ठीक है बस कुछ state taxes नू छोड के और अगर आपा देखिए कि पहला की हुन दा सी गा पहला जिनने भी tax हुन दे सी न और point of origin तो collect किते जान दे सी पर GST दे मामले दे भी चैदा नहीं हुन दा और point of origin तो collect नहीं किता जान दा बलकि point of consumption ते जाके collect किता जान दा है इंपोर्टेंट point रहेगा याद रखना और अगर अगर इसी गल कर दे हैं कि GST नहीं पेट्रोलियम दे प्रोड़क्स दे उपर अल्कोहलिक ड्रिंक्स दे उपर और इलेक्ट्रिसिटी दे उपर न इंपोज नहीं किता जान दा बाकी स्टेट्स दे वल्लों एन्नू लेया जान दा है यानि कि ए वलेजरे टेक्स है ए स्टेट लेंदिया ने और एन्नू कदो स्टार्ट किता गया सी 1st of July 2017 दे विच अन्नू 101 नंबर दी constitutional amendment दे ना इंटोड्यूस किता गया सी ठीक है और GST दे सारे जेड़े rules and regulations हुन दे है ए जेएस्ट काउंसिल वल्लों ही governed किते जान दे रे और राइड विच्टन नबर 6 फोरें डिरेक्ट इंवेस्टमेंट जम्ट टू डॉलर 59.64 बिलियन इन 2020-2021 2021 जेड़ा अपना फोरें डिरेक्ट इंवेस्टमेंट है ए उनाट पैंट चोट बिलियन तक जम्प कर गी ठीक है 19 पर्सेंट ग्र्यू कितिया है 2021 क्यों किती गई क्यों किती गई क्योंकि अदेच बोल्या गया है कि सड़ी गर्मेंट है ना एनने इन्वेस्टमेंट नूँ फैसिलिटेट करन दे लिए ईज ओफ डूइंग बिजनस दे लिए और काफी सारिया पॉलिसी देवेच रिफॉ दॉसरे नंबर दे उपर है उसे और तीसरे नंबर दे उपर है हां मौरीशियस और राइट क्वेस्टन नंबर सेवन आई सी आर ए रिपोर्ट इंडिया इलेक्ट्रिसिटी डिमांड टू ग्रो एट टू 8.5 परसेंट इन फैनाशियल लिए ट्वेंटी ट्वेंटी टू दो जर बाइदे दोरान जो सड़ी बिजली दी डिमांड है न एक तो लेके सड़ी 8 परसेंट जा सकती है आई सी आर ए दी रिपोर्ट दे अनुसार ए वी एक रेटिंग एजनसी एगी है एनने हाली दे विच रिपोर्ट दिती है और बोल्याया कि 2002 दे विच जड़ी ए इंक्रीज है ए 12.7 परसेंट दा इंक्रीज होएगा ठीक है एपरिल 2021 तो लेके सेप्टेंबर 2021 त कि जड़िया साधिया एकॉनमिक एक्टिविटीज है ए बहुत ही ज़ादा वदिया है है ना एस करके एकॉनमिक एक्टिविटीज दे विच फैक्टरीज दे विच बहुत ज़ादा जरूरत हुन दिया इलेक्टरिसिटी दी देन जड़ा नोर्मल मॉनसून है ए इस वारी बहुत जादा काट रहा है इस करके गर्मी वदी है गर्मी करके फिर टीड़ी लोग है उनने एसीज फैन्स है ना दीजेडी कंजाम्शन है जादा किती है राइट इस करके भी इलेक्रिसिटी दी डिमांड वाज सकती है ओके ते अगर अपा आउटलुक देख दिया थर्मल प पावर परचेज एगरिमेंट कारी नहीं रहे ते एनना दे वीच वादा करन दी जरूरत है ताके साड़ी जड़ी पावर जनरेशन है एनननों बदाया जा सके और फिर साड़ी जड़ी जरूरत है वो पूरी हो सके ठीक है Question No.8 World Bank approved $150 million to support Chennai Sustainable Urban Services ता World Bank ने Chennai दी Sustainable Urban Services दे लई $150 million दा जो लोन है एननों अप्रूव किता है ताके एननों world class city देवी चे convert किता जा सके ठीक है ता Tamil Nadu देख vision है कि जो Chennai आननों जादा green और जादा climate change देली resilient बनाया जा सके और जादा ran योग city वेचे convert किता जा सके ता इस तो बिना World Bank ने $40 million दा लोन जो है इन में घालया दी health services दी quality नों इंप्रूव करन दिले वी दित्त है अगर आसी Chennai दी गल कर देया ता ए इंडिया दे वीच फोर्थ most populous metropolitan city है पर फिर वी अगर तुसी देखोगे एथे key services दी demand जो है पूरी नहीं हो पांदी नाली ऐस city दे वीच नैच्रल डिजास्टर बहुत जादा आंदी है climate change वगएरा दा बहुत जादा असर देखनों मिलदा है ठीक है ता इस प्रोजेक्ट दे वीच जो चे नहीं है एनना सब challenges नो combat कर सकेगा ठीक है ते जो में घालया दे अगर अपा गाल कर देया ते में घा इनिंग भी प्रोवाइड किती जाएगी और राइट क्वेस्टन नमबर नाइन जी एस्टी काउंसिल फोर्म्ड एट मेंबर पैनल तु एक्जामेंड टेक्स एक्जाम्शन ओन कोविड मेंटीरियल ता देखो जी एस्टी दी काउंसिल है एननना ने आठ मेंबर एक कमेट सी कि ये वाला जो पैनल है इसनों कॉंस्टिट किता जाएगा ठीक है और एक ग्रूप डिसाइड करेगा कि कोविड दा जो रिलीफ मेटीरियल है एस्ट पर टेक्स किनना दिता जावे एन्डे रेट किनने रखे जान ठीक है ता एस्ट कमेटी दे हैड कौन सी गी जी एर ए संग्मा और एनना ने बोला है कि जी एस्ट एक्जैंप्शन किती जाएगी वेंटी लेटर दियो पर टेस्टिंग किट्स दियो पर ड्रग्स दियो पर पीपीई के ठोगिया सर्जिकल मास्क होगे ताकि एनना दी जो मार्केट देविच कीमत है बहुत जादा ना वाज सके ठीक है और इस दे नालना लेना ने बोल लाया कि जीवे वेक्सिनेशन दी मैनुफेक्ट्रिंग हुंदी है ठीक है या फिर कोविट दियां ड्रग्स हुंदी है जा ओक्सीजन दे कॉंसेंट्रेट्स हुंदे ने ठीक है एनना दे उपर भी जड़ी जीएस्टी हागी है जाफे डिस इनफेक्टेंट्स एनना दे उपर अठारा पर्सेंट जीएस्टी ही लागू रहेगी और राइट येस क्वेशन नबर टेन इंडिया है एज क्रोज्ट फोरें एक्सचेंज रिजर्व डोलर 600 बिलियन मार्क फोर फर्स ताइम पहली वार इंडिया ने 600 बिलिय ते हो किना गया जून दे विच सिक्स जिरो 5.008 बिलियन हो गया ओके हां जी पैदे विच याद रखना है कि हुन तक जून दे विच सबतो हाइस्ट अगर आपा देख दिया तब फोरें एक्सेंज रिजर्व जो है ए होया ओके और इंडिया जो है चोठे नंबर दे उपर आगया फिर लार्जेस्ट रिजर्व होल्डर पूरे वॉर्ल दे विच एदे नालनाल रशिया वी चोठे नंबर उप सीगा जून दे विच ओके जेड़ा फोरेक्स रिजर्व हुन दे है एज दे विच की की शामिल हुन दे है इस दे विच एकता यूएस डॉलर देन गोल दे विच मान्य होन गिया मतलब मलों सी किसे कंटरी रिज़ेड किता तो ओधिस लुपी देन आल कर सकते किसे कंवन दे ली है ना पर डोलर दी अगर गल कर दिया या फिर गोल्ड गल कर दिया या फिर आइम दी स्पैशल ड्राइन्ग राइट गल कर दिया थाए पूरे इस नूब आर्बेवलो ही मैनेज किता जान दै जद्धो सड्डेश देविच मनलो एकनॉमिक स्लोडाउण आई तर एजो एकशेंज है एंदा यूज किता जान दै पर एंदा जो मेन यूज है एक्सटर्नल ट्रेड देविच्छी किता जान दै एन अधियां पेमेंट्स नू अगर अपा गल कर देया ता एदे तक जो अपना फोरण एक्सचेंज है गया ए छेसो ब्याली पॉइंट फोर फाइव थ्री बिलियन हो गया सी ठीक है पर एती अपा ए नियूस जी किता है कि जून दे विच पहली वारिया ने छेसो बिलियन डॉलर नो पार किता सी हां जी no tax on cash deposits made by housewives during the demonetization scheme 2016 ता हाउस वाइव जे लई बड़ी ही अच्छी खबर है है ना ता देखो एंडे जी की बोल्या गया है कि 2016 दे विच जदो demonetization आई है उस तो बाद housewives ने बैंक दे विच जेड़ा वी cash deposit किता उस ते उपर कोई वी tax नहीं लगाया जाएगा ठीक है आगरा दे विच एक बैंच सिगा जिसने वाला जो फैसले सुनाया ठीक है और एंदे विच मेंबर केड़े केड़े सिगे ललित कुमार एंड अकाउंटेंड मेंबर सिगे डॉक्टर मिथा लाल मीना ओके और पर एंदे विच एक शर्क जरूर रखी गई है कि ए जो पैसे ह है गिने टाइल अख तो नीचे होने चाहिए एस तो उपर अगर डिपोजिट होएगा ता उस दे उपर टेक्स जरूर लगाया जाना है ठीक है तो यह नहीं बुलें टाइल अगता कसी है नो इंकम टेक्स दी सलाब दे विच नहीं गिनांगे ता दे कोई होया क्यों है एक ह उपर मैंनू टेक्स नहीं लगना चाहिदा उनने क्या कि यह ता जी मेरी सेविंग है गी है यह ओ पैसे है जेड़े उन्दे बेटे ने उन्दे रेलिटिव्स ने उन्दे हस्बेंड ने दित्ते सिगे और उन्दे विच्छो पैसा बचा के उनने वाले पैसे ही कठे किते ते अपनी फैमली दे विच अगर फ्यूचर चे कदी जरूरत पैंदी है ते उस टाइम दे लिए पैसा ही कठा किता गया सीगा इसलिए अन्दे उपर टेक्स नहीं लगना चाहिदा ठीक है ते फिर हुन ए ट्रिबुनल ने आगरा दे विच एवला फैसला सुना दिता ओके क्वेशन नमबर 12 फैनांस मिनिस्ट्री अलावड हाउसिंग फैनांस कमपनीज अबाव रुपीज 100 करोड रुपीज तो यूज सर्फेसी लौ अपना जो इस वारी दा बजट है उस दे विच पढ़या सी है ना तो जेड़ी अपनी फैनांस मिनिस्ट्री है एनने की बोले ह कि जेड़ियां हाउसिंग फैनांस कमपनीज होन गिया ना एनना नू 100 करोड रुपीज तो उपर जेड़ी हागिया है सर्फेसी लौ दे विच यूज करन दे ले अलाव कर दिता है एदे विच होया की है देखो सर्फेसी लौ जो है ना ए हुंदाया ड्यूज नू रिकवर करन दे ले यानि कि जेड़े लोग पैसा मार जन दे है जिसतरा मैं तो नू पहलना दस्या है ना बैंक तो डेट ले ले या वापिस नहीं किता ता उना दे अगेंस्ट कारवाई किती जन दिया है सर्फेसी लौ दे अंडर ठीक है तैन दिनाल की होना जी जदो फैनांस मिनि अलाव कर दिता है ता इस दिनाल क्विक रिकवरी हो सकेगी ड्यूज दी और यह जो कंपनी जगिया यह फिर जादा कर्जा भी देंगिया यानि मार्केट देविच पैसे दा इंफ्लो वी वदेगा पहला यह लिमिट किनी सी जी 500 क्रोड सी ठीक है हुन किनी होगी है 100 फैनेंशल इंस्टिटूशन जो हुन दे है वो साड़ी कमर्शियल प्रॉपर्टी नूँ या फिर साड़ी पर्सनल प्रॉपर्टी नूँ आक्शन कर सकते ने ठीक है तो यह वाला लौ जो है ना एस सरफेसी लौ ऐसे दी ही पर्मिशन दिन देंदा है ठीक है तो साड़े यूनियन मिनिस्टर ओफ फैनास एंड कॉर्परेट कोन है गेने निर्मला सीथा रमन राइट क्वेशन नूबर थर्टी आइफसी ए सेट अप एक्सपर्ट कमेटी ओन सस्टेनेबल फैनास ता सस्टेनेबल फैनास देले एक एक्सपर्ट दी कमेटी बनाई गई है आइफस यानि इंटरनेशनल फाइनशियल सर्विसिस सेंटर अथोरिटी वलनों ठीक है एंदे चेर्मेन कोन होंगे सी के मिश्रा जो की फोर्मर सेक्रेटरी रह चुके ने मिनिस्ट्री ओफ इन्वार्मेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज दे विच ठीक है और एस कमेटी ते एननू 2020 दे विच इंटरनेशनल फाइनशियल सर्विसिस सेंटर नू डेवलप किता ग्या सी ठीक है किसली तांकी ए जेड साड़ा इंडिया है ना इंडिया दे विच जिन्यां भी फाइनशियल रेगुलेशन सुन्दिया है ठीक है एनना नू प्रॉपर तरिके देना डेवलप किता जा सके इसते लिए एननू स्टार्ट किता गया और अन्दा प्राइमरी गोल की उन्दा है कि इंडिया दे विच जो इस ओफ डूइंग बिजनस है एननू प्रमोट करना और वर्ल्ड क्लास दी रेगुलेटरी दा इन्वाइन्मेंट प्रॉइड करना ओके औ यह तुसी जरूर याद रखना ओके ता गिफ्ट सिटी जो है स्टैंड फोर गुजरात इंटरनेशनल फाइनांस टेक सिटी ओके यहस क्वेश्चन नंबर फोटी नैशनल कमिशन फोर विमेन लॉंज्ज ट्रेनिंग प्रोग्राम फोर विमेन इन डेरी फार्मिंग तस ने नैशनल कमिशन फोर विमेन ने की किता है एदेलही कलाबोरेट किता है एग्री कल्चुरल यूनिवर्सिटी देनाल इंडिया दिया ठीक है ताकि विमेन नू ट्रेनिंग दिती जा सकी और यह पहला एदा प्रोग्राम होएगा जिसनों की लॉंज किता गया लाला लाज पत राए यूनिवर्सिटी तो इसनों स्टार्ट किता गया ओके ताइस प्रोग्राम नू लॉंज किता क्यों गया है क्योंकि देखो जड़ आपना रूरल इंडिया ना एंडे विच विमेन डेरी फार्मिंग दे खेतर दे विच काफी सारे वड़े पार्ट दे विच अप फ्लाइट नू बदा आंदे लिए ओंधी पैकेजिंग करन दे लिए मार्केटिंग करन दे लिए ओंधी वेल्यू दे विच एडिशन करन दे लिए ट्रेनिंग दितिया जान गया ठीक है और एते उन गल हो रही है नेशनल कमिशन पोर विमेन बारी है ना तैन नू 1992 नू ए सेट अप इन कुल्लू कुल्लू दे वेच्चे वीवर सर्विस एंड डिजाइन डिसोर्स सेंटर बनाया जा रहे है ए यूनियन मिनिस्टर ओफ कमर्स एंड टेक्स्टाइल पियूश गोईल ने इस दी अनॉंस्मेंट किती है ठीक है और ए सेंटर हेल्प करेगा कि इंडिय सब्सक्राइब करन दे लिए अधी एक्सपोर्ट नू बदान दे लिए शुरू किता गया ठीक है और अनू कदो नाउंस किता गया जदो गोल्डन जुबली मनाई जारी सी हिमाचल प्रदेश ते स्टेट हूड दी ठीक है 27th of September 2021 नू और ऐसे ही दिन सेवा एंड समर्पन अ प्रदेश मिनिस्ट्री एस डिसाइड इन्क्लूड रीटेल एंड होलसेल ट्रेड इनमे समी सेक्टर ता सड़ी जो छोटी बिजनस दी मिनिस्ट्री है केड़ी वाली Micro, Small and Medium Enterprises Ministry एनना ने बुल लेया कि MSME सेक्टर देविच Retail and Wholesale दे ट्रेड नू भी हुन शामिल किता जाएगा ठीक है पर एननू ना Priority Sector Lending दे Purpose दे नाल ही शामिल किता जाना है याद रखना है एनना मतलब हुन ए जड़े Segment सेगेने ना एक Priority Sector Lending दे अंडर MSME केटेगरी दे विच Loan ले सकनगे ठीक है और इस दे नाल नाल याद रखना है कि एक एद्दा दा Portal भी लाँज किता गया नाम है उद्ध्यम Registration Portal किस लही एननने एक Government of India ने बोल लेया कि ए पोर्टल दे उपर ही MSME दे लही Registration किती जा सकेगी ठीक है ताकि जड़े Retailer and Wholesaler है गेने ना ए रेजिस्टर करके फिर Help ले पानगे अपने केड़े अंडर Priority Sector Lending दे अंडर ठीक है और एदे विच ना Registration दे लही तिन केटगरी जनू बोल लेया गया पहली केटेगरी है Wholesale and Retail, Trade and Repair of Motor Vehicle and Motorcycles दूसरी है जिस दे विच Motor Vehicle Motorcycles नू include नहीं किता जाना Wholesale Trade तीसरा है Motor Vehicle and Motorcycles नू ना include करके Retail the Trade ठीक है ए तिन केटेगरी हो गया Question No.17 Union Government has approved Increase in the Dearness Allowance to Central Government Employees ताहुन सेंटर Government Employees दा जो Dearness Announce है DA है उसने विच्चे वादा किता गया है ठीक है किनना वादा किता गया है ता देखो इस दे विच्चे 17% पहला हुंदा सी इसनो 28% का दिता गया है यानिकी 11% दा Increase है ता कोविट दे करके जेड़ा एनना दा DA है या Dearness जेड़े रिलीफ हागिया है एनना नू जन्वरी 2020 तो ही रोक के रख्या होया सीगा तेहुन फिर एनना नू चार जो किस्ता है गया है मिलन गया ठीक है Question number 18 The Government of India notified a hike in the FDI limit in Pension Fund Management ता Pension Fund दे मैनेजमेंट दे वीच Government of India ने बोले है कि जो FDI दी limit है इसनो hike किता जाएगा पहलना है हुन दे सी 49% हुन इसनो 74% कर दिता गया है National Pension System दे अंडर ते Government दे बोले है कि NPS दी limit है जिसनो increase किता गया है एस स्टेप दिनाल foreign partners जड़े है गया है औरना देली रस्ते खुल जानगे और competition भी वदेगा जैनवरी 2004 दे वीच Government employees दे लई जो National Pension System है आननो launch किता गया सी ते बाद दे वीच 2009 दे वीच आननो सारे आन दे लई ता उन्हों 50,000 तक दा जो एक्स्ट्रा छूट मिल जान दी है ठीक है और NPS नू PFRDA वल्लों regulate किता जान दा है Question number 19 The Government of India has set up the loan disbursement target under PMMY at rupees 3 trillion 4 2021-22 ता देखो जेड़ी PM मुद्रा योजना है गी है एन्दे वीचन्ना ने बोल दिता है कि target हुन किन्ना रख्या गया loan disburse करन दा loan देन दा 3 trillion 4 2021 and buy ठीक है पर पिछले साल एन्दा ने किन्ना रख्या सी है 3.21 trillion यानि कि इस वार रहनू कटाया गया ठीक है और S scheme दे अंडर जो credit दिता जन्दा है एक क्रीब क्रीब 10 लख रुपे दा credit दिता जन्दा है बैंका वलनों या फिर non banking financial companies वलनों दिता कीना नू जन्दा है छोटे businesses नू जिनना दे वीच manufacturing, trading, service, activity, agriculture दे allied sector इस सारे दे सारे शामिल हुन दिया ठीक है और ये योजना specially small and micro businesses देली start किती गई सी और एदे वीच ना non agriculture sectors नू शामिल किता जन्दा है ठीक है और एदे वीच enterprises and individuals दोना नूई include किता जन्दा है और एदे वीच loan दी जो maximum limit है जिस तरह मैं तनू 10 lakh रुपीज हुन दिया ठीक है और एदे वीच अगर मुद्रा दे full form देखोगे ता एदे हुन दिया micro unit development and reference agency limited और राइट एदे तो सी याद रखोगे और एदे वीच बैंक and non banking financial वलनो loan प्रवाइड किता जन्दा है question number 20 SEBI has allowed payment banks to act as investment bankers ता SEBI ने जो payment banks है and non investment bankers दी तरा काम करन दे ले allow कर दिता है ता हुन्ने वीच सारिया activities कर सकनगे जो कि investment bankers भी कर देने और एदे नल की होना है कि पहला एदे नल प्रायर approval लेने पहेगी RBI दी ठीक है और इस दे नल जेड़े भी rules and regulations होनगे ओनानों भी follow करना पहेगा after that ही है एक investment bankers दी तरा कम कर सकनगे ते जेड़े payment banks होनदे है एननानों BTI दे तोर दे उपर register किता जनदा है इस देन आल पेरे self certified syndicate banks दी तरा मी कम कर सकनगे अगर अपा SEBI दी full form दिखांगे ता ए रहेगी Securities and Exchange Board of India एन्दी establishment कदों या 12th of April 1992 नुए नुए establish किता गया headquarter तो नुए मिलेगा Mumbai दे विच और एन्दे executive है गिने आजे त्यागी question number 21 over 5.82 करोर जन्धन अकाउंट्स आर in operative creep 5.82 करोड एदा दे जन्धन अकाउंट है गिने जो की operational ही नहीं है गे और ए दस्या गया अपनी finance ministry वल नो ठीक है एन्दन ने बोले है कि 14% बन जन्धन है total अकाउंट्स दा जो की operational नहीं है ठीक है और एन्दन मतलब किया है कि एदे विच कोई वी transaction ना ता debit ना ही credit कोई वी नहीं किता गया दो साल या एंदे तो जादा time तो ओकी दे जन्दन अकाउंट्स है गिने total है गया है 42.83 करोड एन्दन दे विच्च 1.43 करोड दा balance है ठीक है और एवली अकाउंट्स दे खासियत है कि एन्दन नो use किता जन्द है जो भी government दिया schemes आंदिया है rural employment guarantee schemes आंदिया है एन्दन दिली जो payment किती जन्दी है जो labor दिती जन्दी है एन्दन अकाउंट्स दे विच्च जमा हुन दिया है ठीक है question number 22 in 2020-2021 the number of billionaires in India dropped 2021 दोरान इंडिया दे विच्च जड़े billionaires है और ना दी संख्या कटी है ठीक है एवे statement दिती गई है finance ministry वन लो कि pandemic दे दुरान covid दे दुरान ए जो count है ए पहलना सीगा 101 ताली और हुन हो गया 106 ठीक है और अगर आपा गल कर दिया कि data income tax return essay base दे उपर ही देख्या गया यानि कि किन्या ने tax किन्य फिल किती उस दे उपर ही एस report नो बनाया गया billionaires दी और जड़े अपना central board of direct taxes है यानि CBDT and the information दे according जड़े direct taxes हुन दे आना and दे वेच billionaires दा कोई भी column नी हैगा and कोई भी definition नहीं है ठीक है ते wealth नो यानि कि wealth tax नो 2016 दे वेची खतम कर दिता गया सिगा राइट एस करके फिर जो CBDT है यह उनकिसे भी tax payer दी जो संपत्ती है गी है उन्दी जो property है and कोई भी information नहीं लेंदा नहीं रखता ठीक है question number 23 is 4.0 unveiled by the finance minister निर्मला सीथा रमन तर चोथा addition public sector bank reform agenda यानि कि enhanced access and service excellence एन्दा 2021 की बाइदा निर्मला सीथा रमन देवलनो जो हैं launch किता गया एन्दा theme की रख्या गया technology enabled simplified and collaborative banking और राइट एन्दा की aim हुन दया एन्दा aim हुन दया कि जड़े customers नू digital transformation दिनाल सुभी दामा provide कितियां जा सकन ताकि जड़े customer है उनना दा experience banking देविच अच्छा रह सके ठीक है और एन्दा 4.0 initiative जो है launch किता गया है और एन्दे विचना 24 by 7 banking दिती जन दिया है technology दिनाल और ease of banking नू भी एन्दे विच प्रमोट किता जन दाया all right question number 24 RBI included PM स्वाव निधी scheme beneficiaries under the payment infrastructure development fund ता जो PM स्वाव निधी scheme है हुन एन्दे बेनेफिशेरीज नू payment infrastructure development fund दे अंडर भी include कर लया गया ठीक है ता ए स्कीम किनना दिली चल दिया है PM स्वाव निधी scheme street vendors जड़े हुन दिया ओनना दी आत्म निर्भरता दिली किती जन दिया ओनना नू loan provide किता जन दै ता इस दी full form हुन दिया PM street vendors आत्म निर्भर निधी scheme ठीक है point of sale जड़े है एनना नू infrastructure दे tier 3 तो लेके tier 6 दे विच्छ north eastern states and center states दे विच्छ ज़ादा तो ज़ादा deploy किता जा सके start किता जा सके ठीक है ता RBI ने हुन PIDF scheme दा जो tier 3 तो लेके 6 है एनननो ता launch किता है सिगा है ना encourage करन दिले ही ताकि POS establish हो सकन ते हुन ना RBI की कर रहा है हुन ना tier 1 और tier 2 दे street vendors है गया है उनना नू विच्छ शामिल कर रहा है ठीक है येस ते जेड़े फिर अंदे विच्छ tier 3 तो tier 6 होनगे ए और अटोमेटिकली यानि by default ही cover हो जानगे question number 25 PFRDA increased the entry age of national pension system ते जेड़ा अपना Pensional Fund Regulatory and Development Authority है अनने ना की किता जी अनने National Pension System दे विच्छ जो एज हुन दी है entry दी पहलना पैंट सी गी हुने 70 साल कर दीती है ठीक है पहलना 18 तो पैंट साल दा बंदा है अन्दे विच एंटर कर सकदा सी हुन 18 तो 70 साल दा बंदा इसनो अवेल कर सकदा है ठीक है और NDA revised norm दे according की होना है कोई भी Indian citizen, resident या फिर non-residence या फिर overseas citizen जिन्दी एज 18 तो लेके 17 दे विचकार होएगी और NPS नो जोइन कर सकदा है ठीक है और फिर 75 साल तक एननो continue राख सकदा है मालो जेकर कोई pensioner एननो पैंट साल दी एज तो बाद जोइन कर दा है ठीक है ता NDA जेडी exit दी normal age होएगी ना स्वरी normal साल होनगी ओ तीन साल रहनगी यानि तीन साल तो पहलना जो exit करेगा ता फिर एननो premature exit मन्या जाना है ठीक है Question number 26 The Ministry of Corporate Affairs extended the tenure of company law committee till September 2022 ता देखो जेडी अपनी corporate affair ministry है एनने company law the committee नो एक वारी फिर एक साल दिली September 2022 तक extend कर दीता है ठीक है ता जेडी अपनी corporate affair secretary है गेने Rajesh Sharma AS committee दे chairman है और एननो 2019 दे विच बनाया गया सिगा और इस दे विच 11 members है गेने ठीक है और एस कमेटी नो National Company law tribunal दा कमकाज दे विच इंप्रूमेंट करन दे लई या फिर suggestions दे लई बनाया गया सिगा सिगा और पहलना भी अंधी टन्योर 2022 दे विच सरी 2020 दे विच सेप्टेंबर 2021 तक लिए extend किती जा चुकिया ते corporate ministry है किनना कोल निर्मला सीथा रमन जी कोल जो अपने finance minister मिने ठीक है Question number 27 नाबाड approved a credit plan for याक हस्मेंडरी इन अरुनाचल प्रदेश ता जो national bank for agriculture and rural development है एनना नेक credit plan लेके आंदा है तांकि ना अरुनाचल प्रदेश दे विच जिनने वी याक दे herders हैगे ने ठीक है एनना दा पालन कर देने ओनना नू की किता जा सके ओनना दी income दे विच वादा किता जा सके ओनना दी जो livelihood है उननू strengthen किता जा सके ठीक है और एस scheme नू national research center ओन याक दे वलनो establish किता जाएगा अगर तुसी Himalayan region देखोगे न ते उते ना जो याक हुंदी है एस सब तो manga animal हुंदा है क्योंकि एन्दा यूज meat दे विच किता जान दा है milk दे विच किता जान दा है इस दे नाल नाल एन्दा जो fiber है एननू clothing दे विच चे ते shelter दी जरूरत नू पूरा करंद दिले भी यूज किता जान दा है पर अगर आपा पास्ट कुछ डैकेट दे विच देखने है एन्दी जो population है गी है बहुत ही जादा काट रही है लगातार कि एन्दी conservation दे लेई और एन्दी reservation दे लेई ही फिर एवाली scheme लेकि आंदी गई है अबाड वलो ठीक है question number 28 moved out the Indian overseas bank from PCA framework ता देखो जो इंडियन overseas bank है एन्दी PCA यानि prompt corrective action framework एन्दे financial profile जड़ी है improve होन करके as framework दे विच्चो बार कट दिता गया ठीक है और एन्दी PCA दे अंडर ले अंदा कदो गया सी October 2015 दे विच्च किस लई क्योंकि एन्दे ना बहुत जादा non performing asset होगे सी यानि की एन्ने काफी लोगा नू लोन दिते पर लोन एन्दे वापिस नहीं आए ठीक है तो जेड़े लोन वापिस नहीं आदे उन्ना नू non performing asset बोल देने ठीक है इसदे नालना लेंदे negative return on assets वी जादा IC ठीक है इसदे करके फिर नू शामिल किता गया सी PCA दे framework दे विच्च ठीक है हुन अगर आपा at present IOBD condition देखिए ता जादा लोन दे सकेगा हुनने specially corporations नू ठीक है क्योंकि हुनने नू as PCA framework दे विच्च बार कर दिता गया एस टाइम सिरफ एक ही बैंक है गया मुंबई बेज सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया याद रख ले ना जो की PCA दे अंडर रह गया है ठीक है ए भी देख्या जानदा है कि जड़ी अंदी financial profile है उन्दे बेज दियुपर ही restriction लगाईया जानदिया है तब कुछ बैंका दियुपर जादा भी लगाईया जा सक्दिया है ते कुछ दियुपर थोडिया कट भी लगाईया जा सक्दिया है ठीक है जो इंडियान Overseas Bank है ए ट PLI scheme for auto auto components and drone industries तदेखो जो अपनी पारती सरकार है एन्ने की किता है एन्ने ना PLI scheme नू auto auto components and drone industries दे लई अप्रूव कर दीता है ठीक है और एंदेनल की होएगा एंदेनल production linked incentive schemes है गियाने ए मेल सकन गिया और इंडिया दी manufacturing दी जो capability है एन्नों बदाया जा सकेगा ठीक है और बोल्या जा रहे है कि एस इंडिस्ट्री नू और वाले पांच साल दे अंदर अंदर क्रीब क्रीब 26000 क्रोर दे incentive धित्ते जानगे ठीक है और एदेनल employment जड़ी है ओवी बहुत जादा generate हो सकेगी एदे विचना दो components रखे दूसरा है component champion incentive scheme ठीक है और अगर तुसी एन्ना दोना नू देखोगे ता तुसी एथे याद रखना कि 2021-2022 दे budget दे विच तेरा एदना दे सेक्टर सी जिन्ना नू की PLI scheme अनौन्स कर किता गया सी जिन्ना दे लई ठीक है और एदे विच अपपा हुने किता थोड़ी देर पहला budget वाले session दे विच की 1.97 लाग करोर दा प्रावधार में अन्दे ली रख्या गया है और जेड़े ये दो component है गया ना अन्दे विच जेड़ा पहला component है किड़ा champion OEM incentive scheme वाला component इस दे विच ना incentive जिते जानगे battery electric vehicles नू या फिर hydrogen दे फ्यूल देना चलन वाले वहिकल द थ्री विलर commercial vehicle वहिकल ट्रैक्टर्स होगे passenger vehicle होगे सार्या नो इस शामिल किता जाएगा ठीक है question number 30 digital population clock integrated by भारती प्रवीन प्रवार ता देखो digital population clock नू union minister of state for health and family welfare भारती प्रवीन प्रवार एनना ने लौंच किता है और एनना ने डेली यूनिवरसिटी दा जो economic growth दा इंस इस दे विच इस नू लौंच किता गया ठीक है और इस दे नाल नाल इक भुक नू भी लौंच किता गया है नाम है infant and child mortality in a Sam and the main name है तुसी अनना याद राख लेना और रहनों डॉक्तर दिपांजली हलोई और डॉक्तर सुरेश सर्माने लिख्या है बहुत important रहेगा याद रखना और एक ले clock दे नाल होएगा कि एदे नाल इंडिया दी जो population है एंदी minute by minute estimation रखी जा सकेगी और एदे विच टोटल fertility rate हो गया या फे इंफेंट दा जो mortality rate होंदा है या फेर जडिया मदर होंदी है उनना दा mortality rate होंदा है एंनना सारा दे डेटा capture किता जाएगा जी दे नाल की यंग जनेरेशन दे विच अवेरनेस दीती जा सकेगी ठीक है question number 31 India has emerged as second biggest trading partner of Dubai ता देखों जेडी 2021 दी पहले हाफ दी रिपोर्ट आई डुबाई दी गवर्नमेंट वलो एंदे च बोल्या गया है कि डुबाई दा जो पहले नंबर दा trading partner है ए रहा चाइना दूसरे नंबर ते आ इंडिया एंड तीसरे नंबर ते रहेगा USA से एलनों सिर्फ तुसी अद्दा याद रख लेना कि पहले दूसरे तीसरे देविच केडा रहे है ठीक है दाट सेट क्वेशन नंबर 32 गर्रूप ओफ मिनिस्टर्स फॉर्म्ड इन रेशनलाइज जी एस्टी रेट्स ता देखों जी एस्टी दे रेट्स नों रेशनलाइ जिए अपने परफोजल देंगे ऑके नाल ही जड़िया अलाग अलाग डिफरेंट श्लाब्स है गिया ना नों मर्ज कर दिता जाएगा विदिन टू मन जी एस्टी दिया ठीक है और यह पर पहले ही कर चुक यां जी एस्टी दिया पंज बस से गीया राइट और इस नाल न इवी चार्जिंग स्टेशन ओपन्ड ता देखो इस स्टेशन नूं काजा टाउन जो की लहोल्स पिती हिमाचल प्रदेश दे विचा है एथे बनाया गया ठीक है एवी मातलव इलेक्ट्रिक वहीकल जड़े हुं दिया है एन्ना नूं चार्ज करन्दा स्टेशन ताकि जेड अपना इन्वाइनमेंट है एन्दी सस्टेनेबिलिटी नूं डेवलप किता जा सके और एन्नों 500 फीट दी हाइट देवलप किता जा रहे है ठीक है और इस दे नाल नाल एथे ही दो विमेंड ड्रॉब यानिके जिना नूं ओरतां चलौन गया इलेक्ट्रिक वहीकल एन्ना मनाली तो लेके काजा तक चलाया जाएगा तांकि क्लीन एंड ग्रीन इन्वाइनमेंट नूं अच्छीव किता जा सके ठीक है और जेड़े एस चार्जिंग स्टेशन देउपर प्रोड़क्ट्स होनगे सारे प्रोड़क्स मेड इन इंडिया है यानिकी पारत देविच आस स्कूटर वगेरा है ना ए जो है ना ए रोड एंड ट्रांसपर्ट मिनिस्ट्री रेलवे मिनिस्ट्री इवन ए सारे जो निकी सोच रहे नी ए कह रहे है कि जड़ा रेलवे है या मेट्रो है या लंबे रूट दिया जड़न आब बसी जुन दिया है असी एनना नुमी हाइड्रोजन यानि की ग्रीन हाइड्रोजन दे फ्यूल दे उपर चलोना आया ओके और इंडिया दे विच्च टू थाजन फिफ्टी तक एनना वेहिकल दी ही मनौपली नूँ एस्टैबलिश करन दे लेही यतन किते जा रहे है ओल राइट क्वेशन नंबर 34 बैंक डिपो देपोजित 11.9% इंक्रीज हो या एन्दे विच्च करन्ट फिर नैंड सेविंग अकाउंट जडे हुंदे नी करन्ट अकाउंट एंड सेविंग अकाउंट माफ करना एनना दे विच्च जड़ा शियर है अगया एह हुन मार्च 2021 दे विच्च किन्ना हो गया 43.7% और 2020 दे चेहे 41.7% है गा सी ठीक है ति सब्सक्तों जादा शियर एनना देविचे 59.6% है गया metropolitan branches दा और राइट क्वेशन नबर 35 ग्लोबल शिपिंग इंडस्ट्री तो रिडूस emission from ships by 2050 देखो जेड़े अपनी पूरे वर्ल्ड दी ग्लोबल शिपिंग इंडस्री है ना एनने की बोले है कि 2050 तक ships दे विच्चों जेड़ा carbon emission होंदा है इसनों कटाया जाएगा ठीक है ता जेड़ा 90% तक वर्ल्ड ट्रेड है ना एक इंडे द्वारा किता जन्दा है सी रूट दे द्वारा किता जन्दा है ठीक है तुसी ग्लोबल शिपिंग दी गल करोगे तब पूरे वाल दे विच्च जो सी ओ टू दी emission है एन्दा तिन परसेंट शिपिंग दा जो इंडस्ट्री है ना एन्दे वलोई किता जन्द है राइट ते इंटरनेशनल मेरिटाइम और्गिनाइजेशन ने हुने एक एम रख्या है एन्दा ने बोले है कि जड़िया ओवरोल ग्रीन हाउस गैसीज दी ठीक है और एक क्लाइमेट गोल जो की पेरिस अकोर्ड दे विच रखे गए सी एन्दा नू पूरा करंदी कोशिश करंगे और पेरिस अकोर्ड दे विच बोल्या गया सी कि जो ग्लोबल वार्मिंग है ना एन्दा टू डिग्री सेल्सियस तो निच्चे ही रखना पाएगा अगर एसी दुनिया नू बचाना चानने है अदर्वाइस सारे ग्लेशेर पिगल जानगे और जड़े ओशियन है एन्दा लेवल बहुत जादा उपर आजेगा ते जड़े कोस्टल एरिया दे नेड़े ते रे वस्य होई शैर है गेने न ए पूरी तरह पानी देवेच जानगे ठीक है क्वेशन नंबर 36 नैशनल सिंगल विंडो सिस्टम लॉंजड फोर इन्वेस्टर्स आड बिजनस देखो जेड़े अपने कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर है गेने पियूश गोईल एन्ना ने की बोले है एन्ना ने बोले है कि इन्वेस्टर्स आड बिजनस दे लई एक सिंगल विंडो सिस्टम आएगा जिस दे नालना डिस्टिबिशन किता जा सकेगा नैशनल सिंगल विंडो सिस्टम नामतों इस सिस्टम लॉंच किता गया और गोर एक की करेगा जी एजड्म वी इन्वेस्टर्स होंगे एना धे perpetव लैंड लैंड ल लाइन ऐम भी अधिकल के बाप्राइबद ये इविच एड़ कर ले चाहिए गया है ठीक है इसमबर ट्वेंटी क्रेंट्म भी उन फोटीन सेट्री रिपार्ट्मेंट होर और पन्ज होर स्टेट्स चैट्ज फिच कर लिया जाएगा घ्र्षीर मधिन अब्र वंगोंडे देल लई और अप्रूवर्स दे लई ठीक है ना और जिए फैनांस मिनिस्ट्री आ एनने 2020 दा जो बजट आ ऐस दे विच्वी इन्वेस्ट्मेंट क्लियरंस सेल दी अनाउंसमेंट किती सी और जिए डिपार्ट्मेंट ओफ प्रमोशन ओफ इंडस्ट्री है एन्वेस्ट इंडिया देनाल मेल के आस पोर्टल नो डैवलप कर रहा है ठीक है क्वेस्टन नबर 37 फसाय अवाड़ेड फाइव स्टार इट राइट स्टेशन सर्टिफिकेशन तू चंडिगर्ड रेल्वे स्टेशन ता जो फूड सेफटी आड स्टैंडर्ड अथॉर्टी ओफ इंडिया है एन्ने चंडिगर्ड रेल्वे स्टेशन नो अच्छी क्वा आवाले जो रेल्वे स्टेशन ने बहुत ही इग्जैंपलरी कम किताया सेफ एंड हाइजीन फूड अपने पैसंजर्जन नो देन दे लई ओके हां जी अगर अपा गाल कर दिया रेल्वे दे विच्छ जो फूड स्प्लाई दा मला रिस्पॉंसिबल संस्था एक एड़ी ह जी इंडियन रेल्वे स्टेशन डेवलप्मेंट कॉर्पोरेशन ठीक है एही रिस्पॉंसिबल हुन दिया है ओके और एंड दी रिस्पॉंसिबिलिटी सिरो फूड दे लई ही नी हैगी बल्कि इस दे नाल नाल जदो रेल्वे स्टेशन दी अप्ग्रेडेशन करनी हुन ठीक है उजदे लई वी एही संस्ता कम कर दिया है और एंड इचंडिगर्दे रेल्वे स्टेशन दे विच अप्ग्रेड करने लेए चुनिया और इंडिया दे विच ने एक मूँमेंट चाल रही है इट राइट मूमेंट एंड इंडर ही इट राइट सर्टिफिकेशन कि किता जा सके ठीक है और अगर अपा चंडिगर्ड रेल्वे स्टेशन दी गल करिए ताइप पहला एंड रेल्वे स्टेशन नहीं है जिसनों सर्टिफिकेट मिलिया ए रहेगा पंजवे नमबर दा ओके इस तो पहला अनांद विहार टर्मिनल डैली दा चत्रपती शिवाज रेल्वे स्टेशन मुंबाई मुंबाई सेंटर लेल्वे स्टेशन देंड काडोड़ दार रेल्वे स्टेशन वडोद्रा दा एंड नहीं वी ए वाला अबोर्ड दित्ता जा चुकिया ठीक है question number 38 RBI to launch trial project of CBDC by December 2021 RBI ने बोलया है कि ये CBDC दा ट्रायल शुरू कर दिनगे December 2021 दे विच ठीक है ये पहला product रहेगा इसलिए RBI एदलेई काफी जादा संजीदगी देनाल कम कर रही है CBDC एक virtual currency होएगी जेड़ी की central bank वलों issue किती जाएगी और एना paper currency दा ही digital version रहुगा अगर अपा paper currency दा यूज देखने है ता अनू पता ही है कि continuously पूरे world दे विच अनू कटाया जा रहे है और जड़ी digital currency है एन्दा trend बहुँ जादा वादर है जिस तरह की Denmark है, Japan है, USA है, Germany है एवी एदान देख countries है जिनना देविच electronic currency नू इशू करन दा विचार किता जा रहे है ते जड़ी cryptocurrency होन दिया ना, अगर अपा एन्दी गल कर देखने यूज दे विच ता एन्नू यूज करने विच इंडिया रहाया दूसरे नमबर देखने ठीक है और पहले नमबर देखने विच वियतनाम question number 40, हाँ जी, खरीफ food grain production to touch 150.50 million ton in 2021 sorry, यह थे 39 नमबर आई थिंक जंबल हो गया, हाँ जी, ता 2021 देविच की होया है कि जो खरीफ दी food grain production है, यह बोल्लया जा रहे है, 150.50 million ton touch होईगी, ठीक है ता agriculture ministry जो है, एनना ने expect किता है, कि ए रिकॉर्ड बनेगा 150.50 million production दा खरीफ season देविच ठीक है, और बोल्लया गया है कि जड़ी rice दी output है ना, यह बहुत जादा अच्छी निकलन वाली है 2021 देविच अगर आपा crop year दी गल करिये, ता ए सिगी 119.56 million ton ठीक है ते खरीव crops, या फिर monsoon crops, या फिर कहलो ottman crops, इम monsoon दे दोरान cultivate किती जान दी है एस देविच rice, cotton, maize वगेरा जो हुन दी है, crops इनना नो शामिल किता जान दा है, ठीक है निती आयोग and RMI India दोना वन नो इकठा शुरू किता गया, ठीक है एनदा मोटिव है गया कि पूरे इंडिया देविच pollution free delivery वहिकल जेड़ है गया एननो नो प्रमोट किता जा सकी, ठीक है ता अगर तुसी शैरान देविच गल करोगे ता जेड़े एथे दे freight vehicles हुन देने न, ए 10% इंडियन freight दे हिस्सा हुन देने ठीक है जीज़े विचना CO2 दा emission किनना हुन दा है, 10% हुन दा है, पूरे इंडिया दे freight vehicle दे मुकाबले और ये बोले जा रहा है कि 2000V तक ए 114% तक आ जुगा ता तुसी समझ पारे हो, ओन वाले टाइम देली बहुत वड़ा खत्रा बन सकते हैं, ऐसले ही, शून्या केंपेनी शुरू किता गया है, यानि कि अन्या ने बोले है कि तुसी जीरो कार्बन एमिशन करो, और इनीशली एननू 30 कंपनी जिस तरह की महिंद्रा एलेक्रिक होगे, बिग बास्केट हो गया, स्वीगी, टाटा मॉटर्स, एनना वल्लों अटेंड किता गया सी मीटिंग नू, जिस मीटिंग नू, निती आयोगदे CEO अमिताब कांत ने चियर किता सी, ठीक है, क्यूशन नमबर 42, क्यूबा रेकगनाइज़ और रेगुलेट क्रिप्टो करंसी, ता देखों, ता नू पता है क्रिप्टो करंसी दी, जो पॉपुलेरिटी है, बहुँ जादा वद रही है, है न, और जिन्निया में लॉंग डिस्टेंस दिया, ट्रांज देविच कवर भी किता सी, कि सेंटल अमेरिकन कंट्री, एल सेलवाडो, एनने वी क्रिप्टो करंसी बिट कोईन नू रेकगनाइज किता सी है न, और अपनी नेशनल करंसी दी रूप देविच अनाउस कर दीता सी, और एद्दा करन वाली ये पूरे वाल दी पैली कंट्री बनी सी, और क्रिप्टो करंसी जो हुंदी न, इक तरह दा मालनो बाइनरी डेटा ही हुंदा है, और मीडियम ओफ एक्चेंज दी तरह यूज किता जान्द है, एन्दे विच कंप्यूटराइज डेटा बेस दी फोर्म दे विच अनू सेव कर ले जान्दा है, एन्दी कोई फीजिकल फोर्म नहीं हुंदी जिस्तरा की पेपर करंसी दी या कौइंस धी हुंदी है, तही अनू इस्यू और आनू न आ था कोई सेंटरलाइज डेटा ग्याना, लीज एंदे फाउंडर दा आज तक किसे नू नहीं पता, इसलाई एन ना धा एक मणलब फिक्शनल नेम गया सतोशी नाकमोटो ओके और सतोशी नाकमोटो दा हाल ही देविच इक स्टैचू भी हंगरी दे बुद्धा पैस देविच ना एस्टाबलिश किता गया सेट अप किता गया ठीक है इंडियन ओयल टू बिल्ड इंडियाज फर्स्ट ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट एट मतुरा ता इंडियन ओयल जो है ए की सोच रहा है एना ग्रीन हाइड्रोजन देविच बहुत जादा काम करदा पैं इन्वायनमेंट नू बचान दे ले ठीक है तैना ने अपना पहला ग् कियत एनना दिया थी ठीक है ते फोर्मर प्राइम मिनिस्टर इंडरा गंदी ने 1972 दे विच इस दे फांडेशन रखी सी और राइट येस अगर आपा देखिए रीसेंट्ली जो इंडियन ओयल है एनने डेली दे विच वी एक हाइड्रोजन फ्यूइल सेल दा एक्सपरिमें दे अंडर एनने 50CNG बसेज नो हाइड्रोजन फ्यूइल देनाल चलान देले कनवर्ट किता सी ठीक है और एदे नालनाल इंडियन ओयल टाटा मोटर्स देना मिलके भी डेली दा जो एंसी आर दा रीजन है एन्दे विच पंदरा फ्यूल सेल बसेज नो अपरेट करेगा ओक इंडियन ओल इंडिया दा लार्जेस्ट फ्यूल रिफाइनर एंड क्रूड ओयल इंपॉर्टर भी है ठीक है और एंवार्मेंट दे फ्यूल दे विच बहुत अच्छे काम करदा प्या है और एनने ना सेकिंड एंड थर्ड जनेशन दा एथेनल प्लांट नो भी पानी पत दी रिफाइनरी दे विच सेट अप किता है इस सारे पोइंट तडेल इंपॉर्टर एंड गी ओके और एथेन आ ऐस रिफाइनरी दे विच की होना है राइस स्ट्रॉद इनाल एथेनल नो प्रोडूस किता जाएगा और फ्यूल दी तरह यूस किता जाना है ठीक है तोशन अंदर पंदरा सो जो आटिशन्स है गया है एनना नो ट्रेनिंग दिती गई है राइट और ए ट्रेनिंग ट्रेंट स्मर्थ ट्रेनिंग सेंटर दे अंडर दिती गई है राइट और ना जो अपने टेक्स्टाइल मिनिस्ट्री है एनना ने 65 कलस्टर नो अडॉप्ट किता स ताकि artisans नो develop किता जा सके और स्मार्थ स्कीम जो है गिया है एननो 2017 दे विच लॉंच किता गया ताकि जड़ी अपनी टेक्स्टाइल इंडस्ट्री दे विच स्किल दा गैप है इसनो खतम किता जा सके ठीक है question number 45 union cabinet approved highest ever FRP for sugarcane ता sugarcane देले हुन तक दी सब्तो वड़ी FRP सब्तो हाइस्ट FRP अपनी union cabinet ने अप्रूव किती है ठीक है FRP मतलब fair and ruminy relative price ओके एननो ना 2021 देली बोल्लया गया है कि 290 पे प्रती कवंटल दिता जाओगा ओके और ये 10% recovery दो पर दिता जाना है मतलब अगर मानलो जड़े farmers है गिने ओं 69% तों कट दी recovery कर दे अगर अपनी crop तों ता फेर ओना देली दो सुपचतर पे प्रती कवंटल FRP ही रहेगा ओके और ये जो प्राइस है गया ए ना बोल्या जा रहे है कि अक्टूबर तो लेके सेप्टेंबर दा जो marketing year है एदेल ही increase किता गया ठीक है अगर अपना FRP दी गल कर देयां ता एक केड़ा प्राइस हुंदा है ये ओ प्राइस हुंदा है जीज़े विचना शुगर मिलते जो farmers ने ना ओना तों सरी जड़ी ये sugar mills ने ओं फार्मर तों अगर ने शुगर के नो गन्ये नो परचेज कर दिया है ठीक है और यूनियन गवर्नमेंट वलों कमिशन किता गया जो agriculture कोस्ट हुंदी है एंड प्राइस हुंदी है एनना दी रेकमेंडेशन दे उपर ही बेस किता जानदा है ठीक है फिर यूनियन गवर्नमेंट एनना नो अनाउंस कर दिया है और ये प्राइस जो है पूरे देश दे विचे इक कोज यह हुंदा है यानि कि state to state vary नहीं करेगा और ये विच ए नहीं देख्या जानदा कि जेडिया मिल्स है गिया मैं हाना जेडिया शूगर मिल्स है एननना नो काटा हो रहा या वादा हो रहा है बल कि एस एफर पी नूँ होर भी जादा उपर लेके जान दिया है यानि कि एफर पी तो उपर रेट जो है यह अपने किसाना नू दिन दिया ने ठीक है बट एफर पी तो निचे दा रेट किसे वी state देविच नहीं दिता जानदा ओके question number 46 the Ashok, the hotel Samrat and seven other hotels to be monetized ता एते फिर गल हो रही है अग दुवारा तो प्राइवेट करन दी ओके ता देखो जड़ा अशोक है या फिर जड़े hotel Samrat दी जड़ी सीरीज है है ना एनन नू बोले जा रहे है कि आन वाले चार साल दे अंदर अंदर एनन नू लीज दे उपर दे ठीक है और प्राइवेट अपरेटर्स नू दे दिता जाएगा ठीक है फाइनांस मिनिस्टर ने अनाउंस किता कि एट इंडिया दे टूरिजम डेवलप्मेंट कॉर्परेशन दे अंडर प्रॉपर्टीज है ना एनन नू मोनिटाइज किता जाने है ओके और ए एड़न दे पाइजिती अंडर पब्लीक सेक्टर अंडर्टेकिंग है और ऐसे में अंदर बोल्या जा रहा है कि चार जो अशोका ग्रूप दे होटेल हे ने चार ये अंडर जोइंट वेन्चर दे होटेल सब्सक्रा ने चार बनी काफी संस्ताम है पर मैं तो होटेल करर ने थीगा ठीक बहुत जादा कम किता है पर चाइना दी जो स्पोर्ट है पहले नंबर दे उपर जे ओंदी तो बरकरार है गी है पिछले साल यूएस से दूसरे नंबर थे और इंडिया सी तीसरे नंबर थे इस वारी अन्या दोना ने आपस दे विच एक तरह पोजिशन चेंज कर लिए ठीक है यूएस से तीसरे नं किता है इस ओफ डूइंग बिजनस वी एंदा एक कारण है गया और यह जो रैंकिंग है एंदे वीच की देख्या जन्द है कि किसे देश देश देविचे मैनुफेक्ट्रिंग स्टार्ट करन देली कैपेबिलिटी है या नहीं है और एते जो बिजनस इन्वार्मेंट है ए इस तो बाद एते जो पलिटिकल एंड एकनोमिक इन्वार्मेंट है एंदे वी रिस्क देखे जांदेने ठीक है अगर एंदा सारे आंदे वीच कोई देश खरा उतर दे ता उससे बेस देव परी फिर एंदा नू रैंक दिते जांदेने ठीक है जिस देविच इंडिया रह वी हुन क्वैलिफाइं माल ले ठीक है अप्रूवल दे दिती है देखो पेपल जो है ना ए बाए एंड सेल कर लई बिटकोइन दे लई या फिर बाक्की जिन्यावी क्रिप्टो करंसी हुन दिया है उन्ना दे ले यूके दे वी चैन्ने मानिता दे दिती है गी है और ए पे क्रिप्टो करंसीनों यूज करने दे ले उके डे मतलब किया है एंडा मतलब है नवन यूज कर सकने यक्र कर सकने ठीक है या एक अमेरिकन मल्टी नेशनल फाइनशल टेकनालोजी कंपनी है और ओनलाइन पेमेंट सिस्टम दे द्वारा मनी ट्रांसफर कर दिया है इस दे नालनाल चेक होगे या मनी ओडर होगे एनना दा कब किता जंदा है और ये अपनी या सर्वीसिज दिन दिया है तश देन धा फेरे चार्ज भी कर दिया है और ना सारें हो आंपकर दिया है Question number 49, FB यानि की Facebook, Facebook इंडिया लॉंच्ट, Small Business Launch Initiative, ता जो Facebook ने न, Indie 5 नाम दा, एक online lending platform है, इस दे नाल हाथ मिलाया है, ठीक है, किस देले ही, Small Business Launch Initiative देले ही, ओके, और इंडिया पहली अदान दी कंट्री है, जिते फेस्बुक आपने ऐस इनिशेटिव नू लॉंच कर रहा है, ओल राइट, और जिड़े Small and Medium Business हुन देया ना, एनना नू जो जदो ए FB दे उपर अपने advertisement करनगे, ठीक है, ता एनना नू फिर credit लेंग देले, quick access दिता जाएगा, FB देवन लो, ओके, एन्डा एम की है गया, एनना ने बोले है कि जड़े छोटे बिजनस हुन देया ना, ओनना देलेई, लोन दे जड़े प्रकिरिया है गिया है, एननू इजी किता जा सके, ओके, और FB ने 2000 वी देविच ना, World Bank and OECD देनाल मिलके, एक Future of Business नाम दाना सर्वे करवाया थी, ठीक है, और उस सर्वे देविच एफबी ने की नोटिस किता, की पूरे ग्लोब की हो रहा है, की कैश ता जो फ्लो है ना, एक प्राइमरी चैलेंज बान गया है, स्मॉल बिजनेस दिजी लही, ठीक है, ऐसे करके फिर एननू लॉंच किता जा रहा है, और एस वलो दिते गेड़े लोन हैंगे, एस सेवेंटीन तो लेके 20 परसें तक अनूल इंटरस्ट वी सोसाइटी, ता एनके सिंग कोन ने, अपने 15 वे फाइनांस कमिशन दे चेर्मैन ने है ना, और एनना नूहीं इंस्टिटूट ओफ एकॉनमिक ग्रोथ सोसाइटी दा प्रेसिनन ने उप्त किता गया है, एनना तो पहलना डॉक्टर मनमोहन सिंग जो अपने फोरण प्राइ एनना ने किया है कि एनना नूँ कुछ हेल्थ कंसर्न आ रहे हैं, इस करके फिर एनना ने इस कुर्सी तो अस्तीफा दे दिता है, और एनना ने ही एनके सिंग्दा नाम जो है, ए मतलब रेकेमेंड किता सिगा, और अगर आपा गाल कर देयां, आई एजी दी, ता एक ही है ज जिनना दे विच एडवांस्ट रिसर्च एंड ट्रेनिंग प्रोवाइड करन वाला सेंटर है, और एननू 1952 दे विच वी के आरवी राव वल्लों फाउंड किता गया सिगा, और एननू डैली उनिवर्स्टी दे विच लोकेट किता गया, और ए जो सेंटर है, ए इंडियन स एकनॉमी दा करेंट फियर, जिस दे विच अपा एकनॉमिक सर्वे एंड यूनियन बजट नू भी कवर किता है, और एनना लंबा टाइम लगा था, बोलना वी इस सीरियसली बिग टास्क, तब हैंके सो मच पो लिसनिंग, आई होब कि तौनू सेंट अच्छा लगया होना ह अगर इस सेशन अच्छा लगया है तो आनू लाइक एंड शियर जरूर करना, एंड कमेंट सेक्शन दे विच कमेंड करके मोटिवेशन जरूर देना, ओके, तब अपा कल दे रेगुलर करांट फियर दे सेशन दे विच मिलांगे, एंड वान मोर थिंग, प्लीज मैंनों य अगर आपा उनना नू वीकली करांट फियर दे विच कवर कर दिये, यानि कि पूरे मन्थ दे विच चार वार करांट फियर आजा करने, बाकी जड़े डेज होन, उन दे विच अपा स्पैशल सेशन नू ही लेके आए, तक ही तो अडेली ये सही है, अगर तो आनू सही लग आपा सही हूना नू सही है, तक ही है।